क्या वकील भाई को कब छोड़ेंगे अरे भाई छोड़ देंगे थोड़ा सब्रेत रखो चलिए भाई कर चले मैं अभी नहीं आऊंगा पंडित की बेटी को अगुआ करने गया तब ठाकुर ने गाउं के सामने मेरी बेज़ती की जिसका बदला मैं उसकी बेटी को अगुआ करके लूँगा भाईया ये बदले का वक्त नहीं है अपने घुसे पर काबू रखिए उसकी वजए से मैं दिन रात इस जेल में सड़ा ह उसे हारगेज नहीं छोड़ूँगा मैं उसको संभालिये चल जा भया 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 धाकुर साब देवा का छोटा भाई अभी अभी जेल से चूटा है वो गुस्ते में था आपकी बीटी को अगुआ करने बाले तोरंत गाणिया निकालो वो गजाओो निकालो बीटिन आपकी बीटी प्यंद से लगुआ करने आपकी बीटी मैं यदेला आपकी देशोर है युआ युआ नेखिवा है वालौ अख़क आई सले एस ते वलो अलो अगी वालौ अगड़ कि अग्र जयद कि अगज कि अगड़ कि अग़ कि अगड़ ऐखिज़ से गारने वाला था, मैं इसे खत्म कर दूँगा. वकर, ये मेरा शिकार है, आज ये मेरे हाथ हो ही मरेगा. अरे तू क्या मारेगा? दिव्या मेरा खुन है, इसे मैं मारूँगा. पक्वास मत कर, धीविया पे गंदी नजर डालने वाले की आखे निकाल कर रख दूगा मैं, तुझा यहां से तुम डायलोग बाजी करते रहो, काम को अंजाम मैंने दे दिया जिस धाकुर ने भाईया की जान ली है, मैं उसे छोड़ूगा नहीं खत्न कर दूगा उसे अगर उसको मार दोगे तो उसका परिवार सिर्फ एक दिन के लिए रोएगा उसकी जान जिसके अंदर बसती है उसको अगर मार डालो तो उसकी जिन्दगी मौत से भी बत्तर हो जाएगी उस भुपेंद्र ठाकुर की बेटी दुनिया के किसी भी कोने में हो उससे ढूंड निकालो अरे दिप्या इतना बाहर मत शुको गिर जाओगी ये हर याली कितनी खूपसूरत है देखो ये हरे बहरे खेद, यहां की हवा, सब कुछ कितना सुन्दर लग रहा देखो तो गाओं की तो बात ही अलग है तुम्हारी उम्रे की लड़किया लड़कों पे मरती हैं और तुम कुद्रत पर चाहल लुटा रही हो देविया, कोई तुम्हें फोन कर रहा है, शुक्रिया कहां पहुंची बिटा? मैं बस स्टेशन पहुंच नहीं वाली हूँ मैं और तुम्हारे चाचा, दस मिनट में तुम्हें लेने के लिए स्टेशन आ रहे हैं आप क्यों आ रहे हैं? मैं खुद भी तो आ सकती हूँ तुझे देखे हुए बहुत दिन होग हैं गुडिया एक सेकिंड पापा, एक मिनट के लिए होल करना अच्छा तुम्हें लेने के लिए हम स्टेशन आ गये हैं आप भी आ गये? मतलब तेरा बाप क्या है? नहीं, नहीं, नहीं तो मेरी बात सुनो बेटा वो भुपेंदर तुझे अपने साथ ले जाने के लिए आएगा लेकिन तुम उसके साथ नहीं जाओगी मेरे साथ चलोगी हाँ, ठीक है, अब मैं बहुच के बात करती हूँ हाँ, कहिए बापा हाँ, बीटा, क्या हुआ? उस बल्ली ने फोन किया था, क्या? अरे, नहीं तो ठीक है, मैं पहुँच रहा हूँ ठीक है तुमें इतनी परिशान क्यों लग रही हो? अब क्या बताऊं यार एक तरफ मेरे पापा है और दूसरी तरफ मामा और इन दोरों के बीच में भज जाती हूँ भाईया, इन लोगों को मांगनी के अलावा कुछ आता भी है क्या? अरे तुम छोड़ो ना, सुरत पर मांगी लाल लिखाया भाईया, यहां इतने लोग जमा हो गए हैं लगता है कि इससे जिला भोशित करते हैं जानते नहीं कि दिव्या तो हमारे साथ आएगी इनके साथ नहीं भाईया, हम इने दिव्या को लेके नहीं जाने देंगे तुम चिंता मत करो, दिव्या सिर्फ और सिर्फ हमारे साथ चले आजो बीटा हाई खड़ी क्यों हो, चलो उसके साथ नहीं, मेरे साथ चलो कोड का हुक्म याद है न, दिव्या हमारे पास ही रहेगी महिने में सिर्फ एक बार तुम इससे मिल सकते हो महिने में एक दिन मिल सकता हो तो वो दिन आज का ही होगा मैंने इसके लिए बहुत सारे रिष्टे देखे पर तुम्हारा नाम सुनके सारे भाग जाते है यह अपने बाप के साथ ही जाएगी, चलो बेटा क्या चलो, पैदा करने से कोई बाप नहीं बन जाता जो भी रिष्टे आते हैं हमारे घर भेजो इसकी मा और इसका मामा, यानि मैं पसंद करूँगा तुम अपनी पसंद अपने पास ही रखो समझ गए, यह मेरी बेटी है इसके जीवन के सारे निर्ने सिर्फ मैं लूँगा तुम निकलो जब यह पेट में थी तब तो इसकी परवा नहीं की तुमेरे सबर का इंतहान मत ले अपनी बेहनों को लेकर चुप-चाब निकल जा यहां से चल बैटी छोड़ यह सिर्फ मेरे साथ जाएगी इसका हाँ छोड़ वरना यहीं गाड़ दूगा तुझे इसके लिए जान देने को भी साया ड़ा बाप! क्या करें आप लोग? भौहत हो गै वो जोड़ीता के लिए में लिए इंतजार करते हैं और मैं आस्टियों में रहना पसंद करते हूं आप दोनों की वजह से आप दोनों की दुश्मनी की वज़ह से आप दोनों को जो करना है करो लड़ो जगड़ो मार डालो पर प्लीज मुझे बख्ष दो मैं धब चुकी हूँ प्लीज पापा आप मेरी शादी करवाना चाहते हो ना आप जिसके साथ भी कहेंगी मैं उससे शादी कर लूगी पर मेरी भी एक शर्त है तब तक मैं मामा के घर जाने दो आज नहीं तो कली अपने बाप के पास ही आएगी इसके लिए लड़का ढूना शुरू करो लड़का कैसा होना चाहिए चमचमाती तलवार की धार जैसा जो दुश्मन की छाती पर पैर रख कर शेर की तरह ताहड़े जिस जगह पर भी उसके कदम पड़े वहां खुश्या चाह जाएं अज चुटी एगे अज चुटी एगे अज़ शंडी के दिन भी बॉस ने मुझसे कितना काम करवाया पूरा दिन खराब कर दिया अपना बॉस इतना ख़डूस है कि कोई सिंगल पसली से भी योगा करवा ले कुछ भी करवाले मैं पोल डांस ने करूँगा तू नहीं तो अज यार अज यार अज गुट मॉर्निंग सर लगता है रात को ड्रिंक्स कुछ ज्यादा हो गए नहीं सर मैं तो बिलकुल भी नहीं पीता और रात को दस बचते ही मैं सोजाता हूं तुम जूट बोल सकते हो पर पका टैक जूट नहीं बूले कितना हुआ फाइव अड़ बिल नहीं पूछ रहा हूं समय सुबह के चार मिस्टर जोज मुझे काम ध्यान से करने वाले लोग पसंद है काम के वक्त सोने वाले लोग नहीं घर जाके सोजाए शुक्रिया सर और आज की पगार कट सर हो गया नुकसार और तुम तीनों की पगार भी कट सर इसको पीछे अभी आखें है क्या हमारा नुकसान नहीं होगा हमें तो देखा ही नहीं मिस्टर सत्यम सची सर आ तो बताईए आपके प्रोजेक्ट का अपडेट क्या है इतने बड़े प्रोजेक्ट का अपडेट नहीं दे सकते अभ्यास करना पड़ता है क्लाइन को प्रोजेक्ट समझा जाने में 15 दिन लग सकने है और प्रोजेक्ट फाइनल करने के लिए मुझे दो महिने लगेंगे देखा बोलती बंद होगे सही है सेरव, आल नीट प्रिंट आउट्स अफॉल अफ दीस रेस का रिजल्ट तुम्हें रेस खत्म होने के बाद पता चलता है लेकिन मुझे पहले ही पता चल जाता है क्या बात है सर, इतना अज्ञान कहां से आता है आज कल कोई कछवा जीतता नहीं है, वो सिर्फ कंपनी शुरू करता है फिर कोई करगोश आता है और उसका बॉस बन जाता है देखते हैं करगोश कोन है ये क्लाइंट को भेज दीजे क्लाइंट स्विडन में है सर, वहां तक जाने में मुझे तीन हफ़ते लग जाएंगे एक बात बताईए अगर आपको सेफ खाना हो, तो आप कश्मीर जाएंगे या फल वाले से खरीदेंगे फल वाले से? तो ये भी वैसी बात है, क्लाइंट को मेल कर दीजे, काम फटाफट हो जाएगा अपने दिमाग का नहीं तो कम से कम इंटरनेट का इस्तमाल कर लीजे, जाएगे हाँ सर, तुम लोगों की बहुत चुटिया हो गई है इसलिए तुम्हारी पगार कट, इससे हमारी कमपनी को फाइदा हो गया सर गेट आउट दिन बद दिन उसके अक्तियाचार बढ़ते जा रहे हैं, हमें कुछ ना कुछ करना पड़ेगा खुद को हिटलर का बाप समझता है खाते वक्त किसकी पुराइए कर रहे हो और किसकी, तुम्हारे बेटे की अब क्या हुआ कहता है मुझे अकल नहीं है बात तो उसने ठीकी कही है वह बात तो इसलिए कंदे पे बिठा है और ऑफिस में तो ऐसा बरताफ करता है जैसे मैं बहन नहीं उसकी कर्म चारी हूँ मैं तो कहते हूँ एक नमबर का खडूस है पिछले हफते एक गर गया था ऐसे वक्त फूट्स लेके जाते है ना यह अक्सिमिटर ले गया सवबात की एक बात मैं उसके साथ कामने करूँगा बलके उससे भी बड़ी कंपनी खोलूँगा और उसके सारे क्लाइंट छेन दोंगा कोई टालेंट दिखाने के लिए उतावला हो रहा है मेरी हेल्प चाहिए आगे इटलर भूल गया बिजनस करने चले थे और वहां भी नाकाम हो गय थे और टालेंट दिखाया है तो ये नौकरी भी चली जाएगी मा खाना देना भाईया आज आपका दिन कैसा है प्लीज इतना स्वीटली मत बोल दिल में दर्द होता है मैं जानता हूँ मेरे पीट पीशे कितनी तारीश करते हैं और मा से मेरी शिकायद क्यों करते हो मैंने मा की वज़े से ही तुम सब को नौकरी पर रखा है वरना कपका निकाल देता है समझे पर मैं तो अपना काम अच्छे से करती हूँ भाईया सच बताओ मैंना कुछ लड़किया है जो चान तक पहुँच गई है और कुछ है जो घर का काम संभालती है तुमसे दोनों यह नहीं होता देखो ना मा मा कुछ कहना है तुम अपने पापा से ओफिस में ठीक से पेशाय करो थोड़ी इज़त तो वो घर मेरे पापा है वहाँ सिर्फ एंपलोई है पुरा बिजनस इनका ही है इनका है? मैं दिन राथ महनत करके इस पोजिशन पर पहुचा हूँ गेम्स डिवलप करके कमपनी को मुनाफा कमा के दिया है इनके एक छोटे से बिजनस को मैंने इंटरनाशनल लेवल तक पहुचाया है तो मैं कै तुम्हारी आर्ती उतारू? नहीं मेरी शादी करवाई है. इतनी भी क्या जल्दी है? ये मेरी जिन्देगी का प्लान है मा. शादियां प्लानिंग से नहीं होती हैं बिटा. उपर वाले ने तुम्हारे लिए भी कोई ना कोई लड़की ढूंड के रखी होगी. वाउ, हाव रोमांटिक. वैसे वो मुझे कब मिलेगी? बयाओ! जैसे धर्ती और आकाश कभी एक नहीं हो सकते, वैसे आप दोनों भी कभी एक नहीं होंगे. और यही बात मुझे अंदर ही अंदर खाय जा रही है. मैं आप दोनों को एक साथ देखना चाहती हूँ. पर आप दोनों की ये नफरत कभी कम नहीं होगी. और ये बात मुझे अच्छे से पता है. इसलिए मैं आप दोनों से ही दूर जा रही हूँ. आपकी लाटली दिव्या हमें हर हाल में दिव्या को ढूंडना होगा मुझे मेरी बेटी हर हाल में मेरे घर में चाहिए ये हुई ना बात वो लड़की दोनों को छोड़ कर भाग गई है उसको पकड़ने का ये अच्छा वक्त है कहीं से भी उसको ढूंड के लाओ इस भार उसको बचाने ना मामा पाएगा ना बाप बदला लेने का यही सही मौका है उसके कॉलेज में पता लगाओ उसके दोस्तों से पूछो मुझे वो लड़की चाहिए इंसान हमेशा उलजन में रहता है और उपरवाला उसके लिए और उलजने पैदा कर देता है उसका यह नतीजा है यह लड़की जिसका नाम है अनुश्का जो बहुत बड़ी बिजनस वोमिन है इसका मानना है कि वो खुद की तकदीर खुद है लिखती है और आज वो यह साबित करेगी कि मर्दों से भरी इस दुनिया में वो उनसे कम नहीं है तो आएए देखते हैं क्या होता है मैं आपकी टीम खरीदना चाहती हूँ पर मैं टीम बेचना नहीं चाहता मिस्टर जॉनसन आपने अपनी ये टीम फाइफ मिलियन डॉलर्स में खरीदी है क्या इनका खेल देखके डर गई डरूंगी और मैं चुट्कियों में हरा दूंगी तुम हां मैं मेरे लड़कों के सामने तुम ठीक भी नहीं पाओगी हराना तो दूर की बात है और अगर हरा दू तो टीम मुफ्त में दे दूंगा मेरे बात मानी होती थे वो ट्वेंटी मिलेन यूरोज आज आपके अकाउंट में होते मुझे चालेंज करना आपको महंगा पड़ गया नाव दे टीम इस माइन इसका नाम है संकट राव और इसकी पहली खासियत है लोगों की जीवन में संकट पैदा करना और दूसरी खासियत है बिना पूछे सलहाते नाव इस तरह से जीत जाओगे मैं जीत किया थांक्यू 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 इस सलहा से कुछ लोगों को फाइदा होता है पर ज्यादातर लोगों को नुकसान ही होता है अजयो ओ माफ करना, माफ करना यह यह आपने पैसे लगा है इसमें तो एक बिल्डिंग बन जाएगी और यह पैसे अपके है इस नंबर पे बत लगा मेरी श्रेय और रुको मेरी तो सुनो यह देखो अहां अरे तुम जीत जाओगे मुझे भरोसा करो यह देखो बन गया रोल देख कम आं यह जीट जाएंगे क्या मेरो पैसे वापस दे किस बात के पैसे वापस दूँ जुए में जुआ खेला हार ना तो तुम आर गया दोनों चीज़ों तुम ने कीया मैंने कुछ लेए पैसा दे गान क्यों निका ली कितने पैसे देने भाई 2 Million EUR 2 Million? यह रहे 10 की नोड़िस में 1 Million आइड कर ले रहा अफ्टे बद में मुझे मेरे पैसे चाहिए What the hell is this? इसके बारे में पहले क्यों नी बताया? मुझे यह पेपर आज ही सुभे मिले है मैम और यह लॉकर में पड़े हुए थे जब इसे देखा तो यह आपके प्रॉपटी की पेपर है और इसके मुताबिक आपके डाट के पूरी प्रॉपटी तब ही आपके नाम हो सकती है जब आप किसी इंडियन से शादी करें वो भी एक महने के अंदर और अगर ऐसा नहीं हुआ तो आपके यह सारी प्रॉपटी ट्रस्ट में चली जाएगी क्या मैम आपके पास सिफ थर्टी डेस है थर्टी डेस? मैं तो अपना बर्दे भी तीन महीने तक मनाती हूँ लेकिन अपना लाइफ पार्टनर चूज कर लू वो भी एक ही महीने में मिस्टर संकर्ट राव आप कुछ कहना नहीं चाहेंगे? नहीं मैडम मेरे पे जो आप बीती है वो किसी पी ना बीते क्यों क्या हुआ? फ्रीकी एडवाइज देकर में बर्भाड हो गया वो सब मैंनी जानती चाहे कुछ भी हो जाए एक महीने में मुझे अपने क्यालिबर का एक लड़का चाहिए कैसे ढूनूगी मुझे नहीं पता कोई ऐसा जो मेरे बिस्निस को बढ़ा है जल्दी ढूनना शुरू करो वो एक अवता ही एक महीना मरगे रे देखे इंपॉसिबल है ड्राइवर दो मिनिट में मिल जाता है मैडम तलाग चाहिए तो दो दिनों में और आपको जहिलने वाला लड़का मिलना इतनी जल्दी पॉसिबल नहीं है ओके लड़का जैसा भी हो फर्क नहीं पड़ता मुझे प्रॉपटी से मतलब है काम एक महीने में किया तो वन मिलियन यूरो तुम्हारे चोड़ों मैं किसी और से करवाई हूँ मैं कर दूंगा एक महीने में कर दूंगा इन दो दिलों को मिलाने का काम मैं दो दिन में कर दूंगा पैसा रेडी रखिये सोचिए आपका लाइफ पार्टनर और आपको खुश रखने वाला मिल गया हमारी कंपनी को इससे बहुत वाइदा होगा सर मैं ऐसे पहचानता हूँ ये तो मशूर संकट्राओ है आप कभी भी किसी भी पब में जाएए ये वहीं पड़ा मिलता है और तो और बिना पूछे भी मश्वरा देता है शेट उफ ये लोग क्या कर रहे हैं यहां पर गली में जाके गोटियां खेलनी चाहिए चुप रहे संकट्राओने तो वन मिलियोन मोर लगे वे इंकटे अरे दोस्तों क्या कर रहे हैं गलत तरीके से खेल रहे हैं यू गाइस वांट तो लेर्न वहां देखो वो अंकल तुम्हें बहुत अच्छे से सिखा देंगा मैं सिखाऊंगा इन बच्चों को मैं सिखाऊंगा पैसाते भूल गया वन मिलियन देना है ये क्यों देखा है मुझे मेरे पैसे दो संक्यट रहो हमज्या वां संकट है एक्स्क्यूज में आप सीनियर कोच लगते हैं आप उन नौ सिख्यों को सिखा सकते हैं मैंने कोचिंग क्लासेज बन कर दी हैं लेकिन क्यों जबान तक्दीर खराब है और मैं कुछ ज़्यादे ही बोलता हूं इसलिए अरे सर आप तो बहुत पहुंची हुई चीज है इन मासूमों को सिखा दीजे न दुकायन बन दे भाई अरे इनको तो कुछ नहीं आता एक नंबर का पपु आये अरे का जारे हो नहीं वो आदमी हूं लगता है संकट की संकट से निकालने वाली सलगते नी पड़ेगी अब तुम पीछे हच आओ बैया जाओ बिजा बाई हच से पकड़ो उंगली इसमें इस तरह डालो अज काने की बाद पीछे ये स्टांस लो ताकि पुरी तकदाप के बाजुओं में आए जाए किलो के बाजू अब हो जाओ पीछे बाजू और देखो खुनस से और ये ये वाजुट गया वी दिवाली अरे सर्कुल ये क्या वालू तुम हटो पीछे ने चाल दंडी मिस्टर तुमने क्लब का नुकसान किया है पैसा भरना पड़ेगा कितना पैसा हुआ रहा 20,000 यूरो अरे हटाव इतने चोटे अवाउंड के लिए डंडा दिखाते हो ये लो जाओ इसमसे पूरे बीस निकार लो हाई, आम कार्थिक अरश्का बहुत सुना है आपके बारे में आपकी आइडियाज, बिजनेस का तरीका मुझे बहुत पसंदा है स्पोर्ट्स इंडस्ट्री में भी आपको काफी दिल्चस्पी है तो मैं सोच रहा था कि क्यों ना हम दोनों मिलकर पार्टनर्शिप में एक गेमिंग कंपनी खोलें और फिर फुटबॉल, बास्किटबॉल, रग्भी ऐसे कई स्पोर्ट्स को स्पॉंसर कर सकते हैं विकाज आई थिंग दे फ्यूचर इस अबाउट स्पोर्ट्स हमारी कंपनी दो लीडिंग टीम्स को खरीदेगी और दोनों टीम्स हमारी कंपनी को प्रमोट करेंगी इंडस्ट्री में हमारी मॉनापली होगी और अगर ऐसा हुआ तो हमारी कंपनी को दस गुना ज्यादा मुनाफ़ा होगा एसी डील बार-बार नहीं आएगी यही है मेरा प्लान जैसा बिजनस पार्टनर मुझे चाहिए आप बिलकुल वैसे ही हैं आपके साथ बिजनस करने में मुझे बहुत अच्छा लगेगा हमारी ट्यूनिंग काफी अची मैच होगी डील मन्सूर है मिलते हैं शादी के लिए लड़का कैसा है? शादी? क्या ये बिजनस डील नहीं थी? नाट अट अल आपका होने वाला धूल है नाइस जॉब मुझे जैसा लड़का चाहिए था ये बिलकुल वैसा ही है शादी करूंगी तो सिर्फ इसी से अब जल से जल मेरी भी नईया पार कर दीजिए क्या? ये कह रहा था कि जैसा आपने चाहा था ये लड़का ठीक वहसा ही है मैडम आपकी पसंद इसकी पसंद है आपकी नापसंद इसकी नापसंद है मैंने इसकी पूरी कुंडली निगा लिया तुम पर भरोसा कर सकती हैं पूरा भरोसा कर सकती है कोई घलत ही हुई तो ग्ला काइचके लिएं पेश करनूगा माडूम जसा कि वादा किया था यह रहे तुम्हारे वान enjoy 1 यह वा वा किया वा किया बात है मागए के पैसे जल्दी देना अरे उसी के जेरोक्स कर ले एक मिलियन के चेक एक सेकंड मी मेरे हाथ में नहीं टिक टिक टिका तो यह है वो जगह जहां अमारी नहीं कमपनी होगी मैं अंदर आ सकती हूँ हाई कार्थिक कैसे हो तुम कौन हो तुम मैं हूँ अनुष्का BMC Group of Companies की मैनेजिंग डिरेक्टर इस इस सप्राइज मिलना था तो आफिस में मिल सकते थे मैं बिजनस की नहीं पर्सनल बात करने आई हूँ इसलिए तुम्हारे घर आ गई इसलिए तुम्हारे घर आ गई आफिसूर का लगा यह प्रपुजल कोई शादी का है यह कोई बिजनसका दोनों है इस शादी से हम आपने बिजनस को बहुत एक्सपांड कर सकते है इस में रेक प्रोजेक्ट चल्रा है जो तम्हारे जीजु समाल सकते है और आस्ट्रेलिया वाला प्रोजेक्ट समहाल सकती है, तुम्हारी बेहन, और लंडन में एक गेमिंग की नई कमपनी खोलेंगे, जिसे तुम्हारी डाट समहाल सकते है, और हाँ तुम्हारी मॉम के ले, माँ हमारे साथ रहेगी, मुझे लगता था ये अकेला सर्फिर है लेक मा, शादी मुझे करनी है, तो पसंद भी मेरी होगी, अनुष्का, तुम कल क्या कर रही हो, कुछ खास नहीं, तो कल ही सगाई निप्टा लोते है, क्या, और इसी महिने की पंदरा तारिक को शादभी, पंदरा का बदवार, वीकेंड पे रखते हैं, मुझे आफिस मिस्स न अनुष्का को अंगुठी पहना रहे होंगे, तभी पापा को हार्ट इटाक आ गया तो, अरे, ऐसे कैसे हार्ट इटाक आ सकते हैं, तो मत चुबे रही है, सिर्फ ना टक करना है, ताकि कल सगाई रुख जाए, और हमें वक्त मिल जाए, शाहिर कोड़ने का, ताकि कल शादी तो दूर की बात है, अब तो सगाई भी करनी है या नहीं, इस बारे में सोचना पड़ेगा, क्या हुआ बेटा, इतना गुस्सा क्यों कर रहे हैं, तो और क्या करूँ, कहती है सगाई के लिए मैं क्या पहनूंगा, आप लोग क्या पहनेंगे, वो वो डिसाइड करे और तो और, आप लोगों के बारे में भी बुरा बोल रहे हैं, बस बहुत हो, उसकी अकल ठिकाने लाने के लिए ये शादी रोकनी होगी, वो और करें अभी बता दो, कली दसका रिजाद कर रहा है, क्या बात, शादी तोड़ने के लिए एतना इंट्रेस्ट है, वो लड़ अगर तुम से नहीं तुम्हारे पैसों से प्यार है, बिल्कुल सही, कल अगर तुम कंगाल हो गए, तो तुम्हे ही छोड़के चली जाएगी न, तुम्हारे लिए मैं अच्छी लड़की ढूंड कर लाऊंगी, तुम सबाई तोड़ दो, नहीं मा, अगर अभी तोड़ें कौन सक्रीम लगाती हो? अच्छा है, बहुत लोगों को बलाया है, अच्छा ही है, जितने ज्यादा लोग आएंगे, उसकी उतनी स्यादा पेश सती होगी, मैं तो इंतजार कर रहा हूं कि कब उसकी इंसल्ट का ढोल बजे और मैं उस पे भंगणा करूं, वो देखो, आ अपने कलीक से मिलवाती हो, आ फॉल्ली, जरा भी संसकार नहीं है इस लग्की में, हमारे पाउं तक नहीं छुए, थोड़ा समय दो, सारी अकल ठिकानी आ जाएगे, हीस पीटर, ये है मिस्टर जॉन, राइन, डेविड और और ये है ओली, ये मेरे फ्यांसे है, काट टेक, राइस भी जी जी थे थू थू है, हहलो दोस्तों, आपको पता है, यहां की हर लाइट मैं अपने हाथ से लगाई है, ओ अच्या, वैसे आपकी तारीफ, आपने मूझे क्या तारीफ करूं, वैसे मैं संकट रहा हूं, मैं कुछ लोगों की समझ में आता हूँ, और कुछ लो अपना बेटा सगाई का नाटक करा इसे पता है अभी होगा दमाका वो भी जोटा नहीं बड़ावाला दमाका इसने तो हमें ही चमन बना दिया तो यह जटका कैसा लगा पापा आप ने मेरे लिए जाल बुना था लेकिन मैंने अब सभी को उसी जाल में फसा दिया इसे कहते हैं दिमाग नेले पर तहले पर तहला जाओ रास्ता साफ है आप से कुछ बात करनी है क्या बात है इंडिया की हमारी बायो केमिकल फैक्टरी में आग लग गई है वाट यह कैसे हुआ पट पाइब फट जाने की वज़े से और कई लोगों की जान भी गई एक और इस केस की वज़ेशन ने हमारी फैक्टरी पर केस किया है जिसकी लेकिन वोलो केस वापस नहीं ले रहे हैं वो केस किस ने किया है ग्रीन आमी ओगनाइज़ेशन ने अभी क्या भी मेरी इंडिया के टिकेट्स बुक करो तुम दोन यहां किया कर रहा है, तुम अचानक कहा रहे हो एक जरूरी काम आ गया इंडिया जा रहा हो मुझे कॉल करने में तुमें सिर्फ 30 सेकंद्स लगते और मेसेज टाइब करने में सिर्फ लगते 20 सेकंद्स मिस कॉल देते तो फ्री में हो जाता एक बात याद रखो आज के बाद तुम कोई भी काम मुझे बिना बताये नहीं करोगे चाहे वो बिजनेस हो या कुछ परसनल अब बताओ कि अचानक इंडिया जाने की वजय क्या है देखो इंडिया में जो फैक्ट्री है उसमें चोटा सा प्रॉब्लम है उसे सॉल्फ करके आ जाओंगा वहां पहुंचने के बाद तुम मुझे वहां की हर चीज की अपडेट दो संकर राव यह मैडम जी यह शादी तो करेगा ना मुझसे जरूर करेगा मैडम इसका दिमाग थोड़ी फिर गिया है और अगर नहीं की तो कह दिया ना गला काट के आपके पेरों में अर्पित कर दूँगा जबान दे रहा हूं मैं शुक्रिया येश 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 आखिरकार जो मैं चाहती थी वही हुआ पापा और मामा हर जगा मेरे बारे में पूछताच कर रहे हैं उन्होंने मेरे गाओं के दोस्तों से भी पूछा और कॉलेज के दोस्तों से भी लेकिन उन्हें क्या पता कि मैं तो शेहर में अपनी एक जाएगा ये नामम्किन है दिव्या मुझे पूरी उम्मीद है कि उपरवाला मेरी बात जरूर सुनेगा मेरी इच्छा कभी तो पूरी होगी तू देखती जा आपको चश्मे में से दिख रहा है आपका पैसेंजर कौन है वीजा पल ठपा लगा कर हम भी कहीं घूमने चलें गोवा बीच के बीचों भी जाकर मजा करेंगे ओके कि ट्राफिक क्यों है लगता है कोई रैली नहीं कल रही है शायद ग्रीन आर्मी है यह पेड़ों को बचाने का काम करते हैं जाप्रों कि कोई ही है है जाइ यही है वो नोटिस जो ग्रीन आर्मी वालों ने हमें भेजी है सर और सर यह क्या सर आपने मुझे एरपोर्ट पे देखा ही नहीं जब नजर किसी और पर हो तो सामने वारा कैसे देख लिया ताक्सी का बाड़ा इसकी तंख्वासे काटू एक तो तंख्वानी मिलती उपर से मेरी काटेंगे जेब ग्रीन आर्मी का लीडर कौन है उसका राम दिविया है सर फैक्टरी पाकर कहने लगी कि यहां से निकलने वाले धुएं केमिकल से परियावरन दोशित हो रहा है और पेड़ पौदे भी मर रहे है उसको पेड़ पौदों से बहुत लगावे सर वो तो पेड़ को ह investigators कु स्वादी अंजान लड़के को हाए क्यों वो रही है एसा करूँ दो ही तो पीछे पड़ेगा रोख तेरे पापा को बथा ने पापा भी तो यही चाहते है मोदो निशाना बदॉत नशाना कहीं और लगा पेड के डाली क्यों तोड़ी मेरे नाक में घुस रही थी जरा उस मासूम को देखो तो तूटने पर खितना दर्द हुआ होगा उससे डाली के कौन से नस्में एमोशन्स दौरते हैं तुझ जानता भी है क्या पेडों में भी जान होती है फीलिंग्स होती है तुझ जैसे लो अब देख तेरे सामने में पूरा पेड़ कात देता हूँ देखना है उस पेड को आज भी आई ना तो देखना हलो पुलिस्टेशन कलतक चानल टीवी नाइन सीसी बी टैन फाइव सब आ जाओ जल्दी यह वो आदमी यह पेड़ कात रहा है पकड़ो इसे क्या शास्त्री और कौन कौन है अरे आप तो ऐसे आरोप लगा रहे हो जैसे मैंने गाली दी हो अरे मैंने तो सिर्फ डाली तो देखो इस मासूं डाली को रो रही है यह अब और क्या सबूत चाहिए गिरफतार कीजिए इसे जल बहें आने जल इतनी आसानी से पेड़ की डाली तोड़ दी पांजे यह कोई चावी वाला खिलोना है कि तुम चावी भरते रहो गया और वो आगे पीछे आगे पीछे होती रहेगी इससे देखने में मसा आ रहा है मामाची मेरी साथ बहु वाली सीरियल का क्या होगा नहीं तू देख यह तो दिविया के लिए ताज महल बनाने वाले अरे अकल के दुश्मन वो तो तब बनेगा ना जब यह उस लड़की को मारेगा तो भांजे कब मार रहा है मामाची आप मेरी महबत का मसाख उड़ा रहे है भांजे मत भूल कि तू बहुत बड़ा गुंडा है कोई मजरू नहीं है तू आप बस हुकम दो भाई अभी लड करना शुरू करें अरे तू गुंडा है आजा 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 कहने से क्या वो आजाएगी उसे उठा ले नजाकत से ही उसकी पपी ले और छोड़ दे मामाची वो एक फूल है हाँ वो फूल है और हम फूल है बंद कीची अरे कमला भाई आज फिर चार कप तोड़ दिये तोड़ार की जिंदगी जी रहा है और कमला भाई की वेटी के लिए एक लाक रुपए दे रहा है भाई क्या हुआ रे फ्रीन आर्मी वाली लड़की का पता चल गया है वहां पर भी पौधे लगा दो एक्सक्यूज मी निकालने आया हूँ अब जो हो गया उसे भूल जा मुझे एक नो अब्जेक्शन सर्टिफिकेट दो और मैं चला जाओंगा एसे कैसे भूल जाओ मैं हां तुम लोग इतनी आसानी से ये जो पेड काट देते हो तेखा बाशू हो गया उजड़ गया मिस्टर उजड़ गया एक ऐसा वक्त था जब चुड़ियों की आवाज से नीन खुरती थी अब तो चुड़िया ही नहीं बची तो अलाम लगाना पड़ता है पंचियों को तो पिंजरे में कैद करके आजकल मनोरंजन का साधन बना लिया गया है क्या सीख मिलेगी आने वाली पीड़ी को तुम्ह हमें सांस लेने के लिए और तुम उनकी तसकरी करके पैसे कमाते हूं तुम्हारी फैक्ट्री से कितना केमिकल निकलता है तुम्हें इस बात का अंदाजा भी है अगर यहां से कल्टी नहीं ली तो हमारा हाइड्रोजन नाइट्रोजन निकाल देगी चलिए तेरी प्रोब्लम क्या है अगर जानवरों से इतना ही प्यार है तो जाके सू में नौकरी करना जी बर के देखना हुने और क्या का एक टाइम था जब चीडिया चीची करके हमें जगाती थी अलाम क्लॉक के पैसे मुझ से ले ले ना तुम ग्रीन आर्मी को डरा नहीं सकते पेड़ पौधों के लिए तो मैं जान भी दे सकती हूँ जा जो करना है कर ले तुम में बहुत अकड़ है ना एनोसी देदो वरना मेरे पास और भी तरीके हैं मेरे अंडर वोल्ड में कॉन्टाक्ट हैं तरी सुपारी देदी ना खतम हो जाएगी देख मैं तुझे 24 घंट अरे भांजे रुक तो ये क्या कपड़े पिना दिया है तुने और गले में ये पासी का बंदा लटका दिया है मेरे प्यारे भांजे जब हम किसी से मिलने जाते हैं तो इसके लिए प्यार से कोई तोफा ले जाते हैं पूल ले जाते हैं ये गमला लेकर कौन जाता है विट आप भी पर्यावरन प्रेमी है? जई हम इंसा प्रेमी है? अबेट चुप चुप अबाजी, कुछ कहीए? दिव्या बेटी, ये क्या रहा था कि हम इंसान प्रेमी हैं हम भी फूलों को, पौदों को, बड़े प्यार से पालते हैं उनकी देख भाल करते हैं अब चुप रही है, अब मैं बोलता हूँ जब से मैंने तुम्हें आंदोलन में देखा थो मुझे तुमसे लगाफ सा हो गया दुपहर को नेद नी आती, खाना राट को चार बजे खाता हूँ समाज ही नहीं आ रहा है कि ये क्या हो रहा है तो गुंडे चाहिए, सब लोग अपने अस्त्री रूप पे आ जाओ, शुरू हो जाओ हम सब बैदाईशी गुंडे हैं माफ करना दिविया, तुम्हें पटाने के लिए मैंने जूट बोला था मैं इस शहर का मशूर गुंडा हूँ हाँ, अस्ती खून किया है, सवसे जादा जमीन पर कभजे किया हैं भाई ने और दस बारा नहीं, पंदरा शहर की पुलीस जूट रही हैं भाई को सच में, वो मैंने एक फैक्टरी पर केस किया है और अभी-भी उसका मालिक आकर मुझे धमकी दे कर किया है क्या आप उससे निबढ़ सकते हैं? कौन है वो? वो जो चुंदर के साथ वाला वो दिखिये वहाँ वही है उसका गेम भारी करूँगा बेटी तुम बिलकुल फिकर मत करो उसकी तो मैं ऐसी हालत करूँगा कि मौत के बाद भी याद रखेगा महिए अगेम घेम होगा यह देख रहरे ले है यह दख विए खुटक थूले असले पच्चास तूला पच्चास तूला कितना पच्चास तूला टौक इस तुम घंटाव के अगद आए क्या मचस्ट अक्षन वोई है ना एक्षन तो भी शुरू होगा मैं देखने के लिए त्यार हूँ मारो इसको अरे रुचाओ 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 बस करो एक्षन करना है तो फिल्मों में जाओ ना वो एक फूल है फूल है तो मैं क्या करूंगा तुम भी उसके तरह रख्षक बनो भख्षक क्यों बन रहे हो औरत की इज़ट ना करने वाले पर ऐसे ही लोग भारी पढ़ते हैं याद रखना मारो इस च्छाओ ये किस औरत की बात कर रहे थे और मुझ पर क्यों भारी पढ़ रहे थे टिकेट तो खरीदा हुआ था सफाचट करोगे नए खोड़ेंगे अच्छा मजाख है भोड़ना भाड़ना तो तुम जैसे दरजीलों करते हैं मैं सिधा सुलाता हूँ वो भी दस मिटर जमीन के अंदर समझ गया है वो एक भूल है बस उसकी खुश्बू लेना जखम नहीं देना यह कौन सा भूल है जिसका मैं काटा बनाओ मुझे क्यों मार रहे हो सवाल करता है जबाप अरे यह क्या चोब कैसे लगी शायद मुझ में खोट है गुरूप में चड़ीस वड़ीस आते और मेरी हड़ीस तोड़ देते हैं प्लास्टर का खर्चा भी नहीं देते तू उन लोगों को जानता है अब पूरी तरह जान गया हूँ कहता है कि वो एक फूल है और फिर मु उस चचुंदर को मैंने तब यप से धोया उसकी नानी याद दिला दी अब वो परेशान नहीं करेगा सच में शुक्रिया आपका बहुत बहुत शुक्रिया वही फोन कर रहा है लगता है माफी मांगना चाहता है अरे वाँ स्पेकर पर डालो हम सब सुनेंगे हलो अब तक क इस वापस लेने का एक और मौका देता वरना मैब यह तो अभी बत्तम इसी से बात कर रहा है आप तो कुछ और कह रहे थे सिर्फ शक्ले ही गुण्डों जैसी है क्या काम में तो जीरो हो उस चचुंदर में तो इतना दम नहीं दिखता कौन चचुंदर तुम ही बोली थी दिखता है हमने उसका ही कचुंबर बनाया इतना पीटा है कि वो जिन्दगी बरना ही पूलेगा मैंने आप लोगों से कहा था चचुंदर नहीं चचुंदर के साथ वाले से निपटना है आप लोग जाके गलत इंसान को पीटा है लेकिन तुमने जीसे कहा हमने उसे ही नहीं लिके हो जाएगा होट में छेद है ना मुझे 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 चाले देजिए मैं किसी पागान के पास नहीं जाओंगा ना छोटा ना ही बढ़ा किसी भी पूल के पास नहीं जाओंगा कसम से Mr. Sachunder, में तुम्हें मारने नहीं, बलके माफी मांगने के लिए आया हूँ. घलत इंसान देख लिया मेरी आंखोंने. तुम्हारे बॉस को मारना था? तुम्हें पीन दिया? Boss को..? आएम्टी वैरी सोणिए! चाहो तो मुझे मार कर बद्ला ले लो, मारो, मारो, मारो!! कितनी बार माफी पांगोगे अब इस सचुंदर से पूछो कि इसका बॉस कहां मिलेगा हमें पता कहा है वो कहा है बॉल उच्छाल रहे है अमा जी उसकी वज़ा से दिव्या ने मेरी बेज़ती की है उसके थुलाई करो लेकिन जान से मत मारना आरे भाई आपको तो पता ही है लड़ाई जगडे में कुछ भी हो सकता है मेरी जान जा सकती है उसकी भी जा सकती है ठीके द्यान रखूंगा ए शाणे रुगजा स्यादा हीरो गीरी मत दिखा तेखो वो सारे मासूम बच्चे हैं आराम से शांती से बात करते हैं आओ मेरे आराम और शांती से मेरा खून अरे कहा ना शांत रहो अरे ए पंटर लोग तुम लोग भी आओ दो तीनी आओ और नहीं डर जाएगा हुआ है हिरो अब एस सुनाई नहीं दे रहा इदर आ बॉल को बहुत उचाल लिया अभी शंकर भाई तेरे को उचालेंगे प्यार की भाशा समाज और अपने साथ चल शंकर भाई उसको बोल यहां के बात करें यहां चंकर भाई यहां आएंगे तेरे से बात करने के लिए उनकी किसा गई तो ठोक देंगे जो बोला व करना सुमझ में नहीं हो ड् Elod आख देगिर लेओ मरो त दुरह मैं तो निकलता हूँ बचा अरे का हुआ बस मैं पहुंची रहा हूँ अंदवे हूँ तुम नहीं लगते हो शहर में यहां कुछ काम हो तो बता ना बहुत अपनी पैचान है कुछ भी काम हो तो सीधा मेरे पास क्या हुआ बेटा देखो मैं तो तुम्हारे बाद जैसा हूँ मुझ पर हाथ उठाओगे अच्छा नहीं लगता मैं करता हूं कुछ है यह भांजे उस लड़की के चकर में मेरी खट्या-खड़ी होने वाली है लड़की कौन सी लड़की वो ग्रीन आर्मी वाली बेटा तु मेरी छोड तू सोच यहां से बाहर कैसे जाएगा अब यहां से सिर्फ तरी लाश बाहर जाएगी एए जबान सम्हाल के बाद कर एए मुझे मत ललकार मैं वो आग हूँ जो तुझे जला कर राक कर देगी अगर मुझे चुएगा तो जल जाएगा ऐसे फिल्मी डायलोग चला बाजा और चुपचाप मार खा ले मेरे पास समय नहीं है ले प्रिम अश्ट कुपचाप ले टाई ऩर शे मुझे जलाएगा मेने दिल्ग सक्रांपाली कर उड़ी की जल भी सिर्फाफा उल्कील ड HOWटाista सम्हां वाटांतो आएवाः पील है प्रिक मो में कुपचाप whitाईमा तुआव पिएवा पा одномर उल डिसा के तुच प्री पुख पुख अपने तो सिफ उसे धंकी दी थी उसने तो सचमुछ गुंडे भेजे हमें तो बस अनोसी चाहिए थी कौन से टाका बिढाना है आपको कहा उसे प्रेम की रास लिला रचानी है प्रेम ये अच्छा इडिया जो काम धंकी से नहीं हुआ प्रेम से होगा मतलब आप उसकी दिल को चुएंगे नहीं उसकी दोस्त के दिल को तो मेरा क्या होगा सर अरे कॉस्ट चिल ये सब एक नाटक है सीधी उंगली से घीना निकले तो उंगली टेड़ी करनी पड़ती है ओके सार लेकिन मेरी गल्फ्रेंड के ज्यादा करीब मत जाएगा लेकिन क्यों स्लुए बिना केले के चिलके पिसलती है ओ फिर तो और मजा आएगा स्वाती स्वाती उठो ना हापी बर्दें क्या बात है आज जनम दिन है फि इतना बोरिंग डे है कितने सुन्दर फूल है यह सारे फूल तुम ही लाइना मेरे लिए यहां क्यों आए हो ज्यादा खुश्मत हो तुम्हारे लिए नहीं आया हो इसके लिए यह सारे फूल मेरे लिए हैपी बर्दें थांक्यू सो माच मेरे लिए इतने सारे बुकेस अच्छली थोड़े और ले आता पर इस शेहर में इतना ही मिले यह सारे फूल देकर यह तुम्हें बनाना चाहता है था रहा है तुम्हें जानता था यही कहोगी मैं फसाने नहीं चाबी तेने आया हूं किस कोई तुझे इतना महेंगा गिफ्ट देगा और तु ले लेगी शर नहीं आती ए मिस्टर हमें तुम्हेरा कोई गिफ्ट नहीं चाहिए और मुझे चाहिए जब स्वाती ने किसी चीज को पसंद कर लिया तो तुम कौन होती हो उसे मना करने वाली विश्वास नहीं हो रहा है कि तुम्हें तोफे में गाड़ी मिल सकती है मैंने कभी नहीं सोचा था कि तुम जैसा छपरी लड़का उपर वाला हमारी जोली में डाल देगा बेटा त तुम इसी तरह से मेरी बेटी को तौफे देते रहोगे ना वो क्या है ना अंक मैं स्वाती से प्यार करता है अगर आप हां कह दे तो तुम्हारी सदा पर स्वाती तो क्या मैं भी हां करने को तयार हूं ये क्या बग रहे हो मापा है चुप रहो तुम हीरे की परख तुम क् मैं नाटक कर रहा हूँ, मेरे प्यार पे आपको शक है, तो गाड़ी की चावी दे दो दिव्या, ये लड़का इतनी शराफत से पेशा रहा है और तुम इसे नाटक कर रही हो जाने दे बेटा, ये लड़की पहले से ही नचड़ी है इस ओकी अंकल बेटा, तो अब हम बेडरूम में चलें पापा, तो मैं कहाँ जाओ चिलाओ मा, कोई महमान हमारे घर में पहली बार आया है तो क्या मैं उसे अपना घर भी न दिखाओ, आव बेटा, चलते है मुझे जरूरी काम याद आगे, चलता हूँ अजी सुनते हो, वो आ गए है ये सुबह सुबह कौन आ गया? कार्थिक आया है कार्थिक? अरे तो ऐसा बोलो का, आव दिखावा अंकल आपकी अनुमत ही हो तो, इसे बाहर गुमा लो मुझे भूल गए, इसके आगे है पूछ रहो, पूछ रहा था कि इसे घुमाने का प्रोग्राम कितने दिनों का है हमेशा चिलाती रहती हूँ बस कुछ देर के लिए रुकुब, तुम कही नहीं जाओगी, आज तो ग्रीन आर्मी को शास्री नगर में पेड लगाने जाना है तुम भूल गए क्या? बिल्कुल नहीं, तुम्हारे साथ ये गई तो ये भी पेड बन जाएगी ठांक्स अंकल, एक आप ही है, जो मेरी भावनाओं को समझते है वो क्या है, पहली बार मेरी बेटी ने मोटी मुर्गी को फंसाया है मुर्गी नहीं, मैं मुर्गा हूँ क्या? कितनी बक्वास बाते करके टाइम बेस्ट कर रहे हो मैं इसे घुमाने लेकर जाना चाहता हूँ ठीक है, मैठी तुझा तयार होकर आ तुम्हें पता भी है, तुम क्या कर रहे हो? जानता हूँ, हम अज बहुत enjoy करेंगे उसका birthday celebrate करेंगे, तुम्हें जलन हो रही है कान खोल कर सुन लो, वो कहीं नहीं जाएगी दिव्या, तुम बार बार इस पर डोरे क्यों डाल रही हूँ इस दुन्या में लड़कों का अकाल पड़ गया है क्या? कैसी लग रही हूँ? अरे वाँ कि चली सुन्दर लग रही है बाइ अब तुम जाके पेड लगाओ अरे वाँ, घार भी आगाँ लिखते हैं, हमारे लिग आगाँ अगे आगाँ लिखाओ आई लाव यू रोज तो फिल आये करो, लिखते हैं इसमें किया है हालो भाया, हम सब जगे देख चुके लेकिन दिव्या का कोई बता नहीं चला कहां गयब हो सकती है वो नहीं मिली का क्या मतलब है, जमीन खा गई आसमान निकल गया जब तक दिव्या ना मिले, उसे ढूंडते रहो, मत बनकर उसका पीछा करो अंकल, मुझे आपसे एक ज़रूरी बात करो कारतिक दोखेबाज है, मकार है, यही ना नहीं अंकल, वो बात नहीं है, जहां उसकी परवरिश हुई है उस बारे में तो बताओ न वो विदेश में पला बड़ा है, वहां प्यार टाइम पास के लिए करते हैं, तो उसके साथ स्वाती की शादी बहुत सो समझ कर कीजिएगा अब तो यह शादी हो कर रहेगी स्वाती हो, हलो अंकल नमस्ते नमस्ते तुम कौन हो, मैं तो तुम्हें जानता ही नहीं यह कॉस्टूब है, मेरा मैनेजर अरे दिखता तो यह बंदर जैसे है, तुमने इसे मैनेजर बनाया है लाल खुद के कर रहे है, लेकिन बंदर मुझे कह रहे मैं अगर काम में बिजी रहा तो मेरे बदले यह आएगा सोचा आपसे मिलवा दूं, अच्छा आद्मी है यह बंदा पक्का कुछ हुल्टा-पुल्टा करेगा हाई बेबी, कब हाई मैं अभी है सुनो कार्टिक बेटा तुम अपने मम्मी पापा को हमसे मिलवा दो लेकिन क्यों? अरे तुम्हारी शादी के बारे में बात करनी है ना उनसे शादी? येस तो यह आग इस ने लगाई है इस बात से तुम चौक गए यह समझ में आया पर यह बंदर क्यों चल रहा है? कार्टिक बेटा, मैं चाहता हूँ कि स्वाती से शादी करने के बाद तुम मुझे अपने साथ ले चलो तुम चुप रहो विदेश में जाडू पुछा करने वाले को भी अच्छी पगार मिलती है फिर दुख भरे दिन बीतेंगे, अच्छे दिन आएंगे कर्टिक बेटा, शादी हफ्ते भर में हो जानी चाहिए नहीं हो सकती अब तु इतनी खोखो क्यों करना है देखो दिव्या, तुम सच नहीं जानती हो एक मिनिट सर, बॉस यहां पर स्वाती का हाथ मांगने नहीं आये हैं कान खोल कर सुन लिजे, बॉस स्वाती से नहीं दिव्या से प्यार करते हैं तुम जोट बोल रहे हो, सचाई क्या है, तुम बताओ सच की धारा बह गए गई सर अब बोल दिया तो बोल दिया अच्छा बेटा, तुम्हारे दिये हुए तोफे वापस करने होंगे नहीं आप रख लीजे दिव्या सुनो बेटी, दिल छोटा ना करो कोई दूसरा बकरा फंसाओ जो हमें बंगला तोफे में दे सके दिव्या रुको छोड़ो मुझे देखो दिव्या, मुझे तुम पहली नजर में ही पसंद आ गई थी दिव्या जिस तरह तुम इन पेड़ पौधों और कुद्रत से प्यार करती हो ना बिल्कुल वैसे ही मैं तुमसे प्यार करता हूँ मैंने तुम्हारे लिए फैक्टरी छोड़ दी अब तुम मुझे मत छोड़के जाना ये फिल्मों वाले डायलोग कहीं और जाकर मारो मिस्टर मैं नहीं भसने वाली अपनी एक गंदी शकल लेके निकलो मैं जानता हूँ तुम दूसरी लड़कियों की तरह असानी से नहीं पटोगी पर जब तक हा नहीं कहोगी मैं तुम्हारा पीछा नहीं छोड़ूँगा डिव्या डिव्या सुनो भाया डिव्या का पता चल गया ये तुम्हारे लिए बाई ली जितने प्यार जैन से बात करती हो कभी मुझसे भी कर लिया करो इमली की तरह थोड़ी खटी है सर आम की तरह थोड़ी मेटी बनो ना लगी क्या आप रिस्क मत लीजे सुनो दिव्या ये हरी भरी जवानी हरी आली पर क्यों लुटा रही हो अरे पेड तो अपने आप बढ़ जाएंगे आपके प्यार के घांस पर ट्रैक्टर चला कर चली गई बचाओ क्या लगा था शहर आ जाएगी तो हम तुझे ढूंडने ही पाएंगे अब बच के कहां जाएगी बचाओ जहां कारी मेपक, जाएग जोर चला कुछेव सिलारा बेद्गार, चुपकर प्रचाओ, जाएगारी बचाओ, जाएग, जाएग, चुपकर हाँएग, जाएग, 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 जाएग फॉपकर कौन है वे तू? अबे सुन, अगर तू एक शेर है और वो लड़की तेरा शिकार है, तो पता है मैं कौन हूँ? शिकारी हूँ. देख, उस लड़की को भूल जा. आखरी बार कह रहा हूँ, निकल जा. सुन बे, तू जानता है हम कौन है? हमारी पहुंच नहीं जानता है क्या? मेरा घूसा खाने से पहले, सब लोग यही डायलॉग बोलते हैं. जितना वक्त ये फाल्तु बक्वास करने में जाया किया है, उतने वक्त में मैं तुझे तो बार मारता. बहुत कर्मी है ने तुझ में, अब भी तेरी हेकड़ी उतारता हूँ, देखते हैं किती देरी टिकता है, मारो इससे, दुआ ना! अच्छू, ऩल्iter現在 में सकती है, मारो जामें तुझारम, बी Bowlा भी को वक्त में सकती है! कहां जा रही है? यहीं रुको! देवा का छोटा भाई यहां भी पहुँच गया, मार देते हुसे! अभी नहीं! और वो कॉन है? दिव्या का दोस्त होगा? सिर्फ दोस्त होता तो अपनी जान खत्रे में नहीं डालता, वो जरूर मदद के लिए पुलिस को फोन करता, यह जरूर दिव्या पर अपनी जान लुटाता है. यही है वो लड़का जो हमारी दिव्या का जीवन साथ ही बनेगा! पापा, आप? आप क्या? जलो! मैं नहीं जाओंगी! एक शब नहीं! चलो! सर! यह लड़की मुझे कुछ सही है नहीं लग रहे है, फैक्टory के आर में कुछ और ही हो रहा है, सर. मैं इंडिया फैक्टory के लिए नहीं आया हूँ, दिव्या के लिए आ रहा हूँ. दिव्या के नाम पे अपनी फैक्ट्री पर केस करवाने वाला मैं हूँ, से ही होती है और मेरी कहानी का अंद भी दिव्या से ही होगा दिव्या चलो आओ चुपकार तेरी नाक के नीचे से ये भग गई क्या खाक देख भाल करेगा तू इसकी तू बोल रहा है अपनी करभ वती पत्नी को निकालने की दरिंदगी की है तुने तुझे इसे बेटी कहने का आख नहीं है चल जा बस कीजिए पापा और आप भी मामा जी यही वज़ा थी मेरे भागने की अगर दोबारा आप लोग लड़े तो इस बार मैं भागूंगी नहीं सीधा जान दे दूगी वो कौन था जिसने दिव्या की जान बचाई पता नहीं कौन था पर उस लड़के ने छोटे मालिक की हड़ी पसली एक कर दी तुम लोग देखते रहे उससे पंगा लिया तो वो आपको नारियल की तरह छील के पी जाएगा भाया हेई ओ लड़का कौन है कहां से आया है उसकी पूरी कुंडली चाहिए मुझे इसका मतलब है कि आप विदेश से अपनी फैक्टरी के लिए नहीं उस लड़की के लिए ये क्या राज है इस कहानी की शुरवात मेरी मां से होती है मुझे लगा मेरी सगाई से मेरी मां को खु किये देखा मा अरादिया ना आपको मैंने ऐसा गेम खेला कि आप चारों खाने चित हो गई मैंने तुम्हारी शादी को लेकर कितने सपने देखे थे सोचा था अपनी पसंद की बहु लेकर आउंगी सोचा मेरी गलती तुम सुधार लोगे अब क्या कह रही है वह क्या है मैंने तुमसे बहुत बड़ी बात चुपाई है और वो ये कि मैं अनात हूं छे साल की थी पुरानी बात है मेरे और बापो की पिता अच्छे दोस्त थे पिताजी के गुजरने के बाद बापो और उनके भायों ने मेरा ख्याल रखा बापो के एक बचपन के दोस्त थे उनका नाम था बल्ली ठाकुर बल्ली ठाकुर की चार बहने थी दोस्ती को रिष्टेदारी मे बदलने के लिए मेरी शादी बल्ली ठाकुर से तै हुई और उनके बहनों की शादी बापू और उनके भाईयों से तै हुई मेरी पढ़ाई खत्म होते ही बल्ली के साथ मेरी शादी होने वाली थी इस पीज बापू और उनके भाईयों की शादी हो चुकी थी पर मुझे तुम्हारे पापा से प्यार हो गया था मुझ में हिमत नहीं थी बापू को ये सच बताने की इसलिए मैंने बल्ली को सब बता दिया तुम ये क्या कह रहे हो? मैं ये शादी नहीं कर सकता सारी तयायय हो चुकी है सारे नियोते बढ़ चुके है तुम इंकार कैसे कर सकते हो? तुम्हारी पहने और हम सब कितने खुश थे कुंडली के मुताबिक हमारी शादी नहीं हो सकती शादी नहीं होई तो उसकी बदनामी होगी वो मैंने जानता लेकिन मैं ये शादी नहीं कर सकता माफ लिए लेकिन बल्ली ने हमारी शादी कोट में करवा के हमें गाउं से बाहर भीज दिया बल्ली ठाकुर के बहुत उपकार है हम पर बापो को ये बात पता चल गई और बल्ली से रिष्टा तोड़ लिया निकल यहां से अब मैं इसका दंड तेरी बहनों को घर से निकाल कर तुझे दूँगा पती होते हुए भी तेरी बहने विद्वा का जीवन व्यतिक करेंगी अपनी बहनों को उस हालत में देखकर तू जीवन भर खून के आशू रोईगा चलो निकलो निकलो यहां से जाओ उस वक्त बल्ली की बड़ी बेहन पेट से थी उन्होंने एक प्यारी सी बेटी को जनम दिया बापू बच्ची को घर लाना चाहते थे पर बल्ली ने देने से इंकार कर दिया बात अदालत तक चली गई अदालत ने यह फैसला लिया कि बच्ची हमेशा के लिए मां के पास पर उसके पिता महीने में एक बार उससे आकर मिल सकते हैं उसी दिन के बाद मैंने एक फैसला लिया था कि तुम्हारी शादी मैं दिव्या से करवाओंगी ताकि जो गलती मैंने किया है उसकी माफी मांग सको तो इस बारे में मैंने बल्ली से बात की सरस्वधी, तुम्हारे इस फैसले से कुछ भी बदलने वाला नहीं है तुम तो जानती ही हो तुम्हारे लिए सब के दिलों में नफरत घर कर चुगे दिव्या को बहु बनाने का सपना छोड़ दो मेरी वज़स से दोनों की दोस्ति टूट गई सोचा था ये रिष्टा करवा के अपना प्रैस चित कर पाऊंगी पर सब को जोल्टा हो गया नहीं रो मत इसमें तुम्हारी कोई गल्ती नहीं है मा तुम्हारी ये धोरी ख्वाहिश को मैं पूरा करूँगा माफ करना मा, मैं पैसे कमाना तो सीख गया परिष्टे बनाना नहीं सीख पाया मैं अपने देश वापस जाऊंगा और उन लोगों का भरोसा जीत कर दिव्या को इस घर की बहु बना कर रहूंगा फिर मैंने दिव्या से जुड़ी जानकारी निकालने की कोशिश की तब मुझे ग्रीन आर्मी के बार में बता चला फिर मैंने एक प्लान बनाया खुद ग्रीन आर्मी को मेरी फैक्टरी के खिलाफ भड़का कर फैक्टरी को बंद करवाया और दिव्या से मिलने का बहान ढूंडा अब दिव्या का दिल जीतने के लिए उसके परिवार से मिलना होगा ए रुका तुम लोग कान हो आप लोग कौन है? मेरे भहिया भुपेंदर, नागेंदर, दिवेंदर और धर्मेंदर जीतेंदर नहीं है? मैं कैसे मान लूँ के तुम दिव्या से सच्छा प्यार करते हो? आप कहें तो साबित करके दिखा दो कैसे करोगे? जैसे आप चाहें तुम्हें मार डालूं तो अगर किसी ने दिव्या परांक उठाई तो बर्बात कर दूंगा उससे उसे खुश रखोगे उसे पलको पर बिठाऊंगा दामाजी इतनी जल्दी मानगे पहली बार देखके ही पसंद कर लिया था जल्द ही तुम दोनों की शादी करवा दूगा सर दरसल दिव्या मुझसे थोड़ी सी नाराज है मुझे आपसे बस कुछ दिनों की मोहलत चाहिए मैं सब संभाल लूँगा हलो पापा बेटी मैंने तुम्हार लिए एक अच्छा लड़का देखा है वो तुम्हें हर खुशी देगा देखिये पापा बस मुझे जूटे वादे करने वाले लड़के बिलकुल नहीं पसंद था बहुत ही अच्छा लड़का है बीटी तुम्हें जरूर पसंद आएगा मेरी बात मानो और उससे एक बार मिल लो ठीक है और तो कुछ नहीं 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 ठीक है किसका फोन था बिटा वो पापा ने मेरे लिए एक लड़का देखा है और वो कल मिलने के लिए आ रहा है तो उसको मना कर दो मैं तुम्हारे लिए उससे भी अच्छा लड़का लाँ हूँगा मामा जी पापा और आपके संबंध पहले ही बहुत खराब हैं उन्हें और खराब मत कीजिए मैं उस लड़के से मिलनू तो ही अच्छा है देखो ये क्या कर रही है किसे खुद पता नहीं है इसके बाप का भीजा हुआ कोई भी लड़का है तो उसे रवाना कर दो और अगर अड़ जाए तो खत्म कर दो लड़का इसी गारी में है जाओ जाके खतम कर दो उसे और अशा कर दो है है! हुआ! है! है! हुआ! अमारे सामने ये दो डंडियां लेके हावा में ऐसे वैसे घुमाने से तु एक्षेन हीरो नहीं बन जाएगा बहुत दिनों से इसका इस्तमाल नहीं किया कोई ढंका मिला ही नहीं क्यों न तुम पर ट्राइ करो डर तो नहीं जाओगे न इस खिलोने से को डरेगा तो चल आज दो-दो हाथ हो ही जाएं देखते हैं आज तुम्हारे ये हथियार जीतते हैं या मेरा ये खिलोना तुम्हारा नक्षा बिगाड़ते था है एए बाबा हाँ अपनी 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 शेट उतार कर बैठ जाएं ये ये हाँ सब अपनी अपनी शेट उतार कर बैठ जाओ तो बच्चों इस खिलोने से क्या सीखा हर खिलोना बच्चों की खेलने का नहीं होता आप जैसा भुला भाला दिखने वाला आदमी भी कभी-कभी खतरनाख हो सकता है सेहत से तो गुंडे नहीं लगते हो वैसे करते क्या बली ठाकुर क्या काम करते हैं क्या मिलता है दो वक्त का खाना और एक हजार रुपया रोज मिलता है साल में एक बार एक बात तो समझ में आ गई तुम मेंसे कोई भी ये काम करना नहीं चाहता है बस भूक की वज़े से मज मैं तुम सबका बैंक अकाउंट खुलवाओंगा और हर एक के खाते में दस लाग डाल दूगा अपने परिवार की अच्छे से देख भाल करो और इमानदारी का काम करो आप महानों हम गुंडगर्दी नहीं करेंगे आज से हम वही करेंगे जो आप कहेंगे यह तो वही है बोले दिव्या यह जो लड़का आया है आप उसे जानते हैं क्या नहीं पर वो तुमसे बहुत प्यार करता है पापा वो एक नाटक था उस लड़के को मैं अच्छी तरह जानती हूँ उसने बताया कि तुमसे नाराज हो पापा मैं आपसे कह सुनो वो मुझे पहली नजर में ही पसंदा आ गया था तुम इसे थोड़ा समय तो दो पसंदा आये तो मना कर देना हलो हलो यह क्या नौटंगी चल रही है यहां इसे उठा के बाहर फेकने को कहा था यहां लिया है देखिया माजिक हमे तो यह बहुत पसंद है आप इसे ही दामात बनाईए कूल अंकल जी गुंडो अंकल जी से अकेले में बात करनी है मेरा सामान घर में रखवा दो मुझे भुपेंद्र ठाकुने नहीं बेजा है मैं खुद दिव्या के लिए आया हूँ आप मुझसे उम्र में बड़े हैं इसलिए इज़त दे रहा हूँ प्लीज बीच में मताईए तु जानता है मैं कौन हो रोकिये मामा जी इसलिए नहीं करेंगी चाय पानी मिल जाए तो ए ग्रीन आर्मी तुम्हारे पिताजी को इंप्रेस कर चुका हूँ कुछ दिनों में तुम्हें भी कर दूँगा क्या कहती है इंप्रेस करने आये हो डिप्रेस होकर जाओगे बोरिया विस्तर बांध कर ही रखो अपना कॉन्फिदेंस अभी तक नोटेस नहीं किया था लेकिन तुम्हारा फिगर बड़ा कमाल का है चलती हो तो लगता है बिजली गिरती है लो ये भी दो देना मालकिना शाम को मैं नहीं आ पाऊंगी क्या कारण है आज मैंने अपने पती के लिवरत रखा है शाम को उनके साथ मुझे मंदर जाना है तेरा भागी अच्छा है कि कम सकम तेरा पती तो तेरे साथ है और यहां हमें देख लो पती का घर होते हुए भी इतने वर्षों से हम यहां भाई के घर पे बड़ी है अरे मूँ काला करके भाग गई थी वो सरस्वती और उसका दन हम सभी को भुगत नाम बढ़ रहा है वो तो विदेश में आराम की जिंदगी जी रही है हाँ वो तो आराम से जी रही है पर हमारी जिंदगी बरबाद हो गई अरे अंटी लोग खाने में क्या है आज कुछ मीठा बनाया या नहीं नहीं तो कड़े करेले बनाया है डिपे में भरो और निकल लो तुमसे पूछा क्या जब से आया हूं तब से देख रहा हूं आप सबका चेहरा इतना उत्रा हुआ क्यों है आप जैसी सुन्दर पत्नियों को ठुकरा कर आपको नहीं उन्हें रोना चाहिए इनमें उनका कोई दोश नहीं है बिटा ये दोस मन्हूस का साया है जो हम पर पड़ा है आप चारों की यही इच्छ है कि अपने पतियों के घर जाना है यही न उसमें कौन सी बड़ी बात है ऐसा है तो सिर्फ एक दिन के लिए नहीं मैं आपको आपके पतियों से हमेशा के लिए मिलवा दूँगा फिर आप सब एक साथ खुशी से रहेंगे इस घर में महमान बनके आए हो तरीके से रहो हमारे घर के मामलों में दखल देने की तुम्हें कोई ज़रुवत नहीं इसका ध्यान रहें मैं समझ गया आप सबको अपनी हग की खुशियां मिलेंगे यहाग आप से कोई नहीं चीन सकता आपका सम्मान मैं लोटाऊंगा मुझ पर विश्वास कीजे ए जूटे सपने मत दिखाओ अगर वादा पूरा नहीं किया तो चला जाओंगा अपनी ये बात याद रखना और नहीं कर है नहीं जिसे पूरा ना किया हूँ मा मैं यहाँ पहुँच गया हूँ और सबसे मिल भी चुका हूँ सही कहा था सब दिल के अच्छे है मा नहीं मैं बोल रहा हूँ अरे पापा वो फैक्टरी में अब पता चल गया है देखो उन लोगों को मनाना इतना आसान नहीं है घरवालों की नाराजगी तो मैं बहुत जल दूर कर दूँगा अब मैं यहाँ आ आ गया हो ना सब मुझ प चीदेंगेे इसलिझ अब जैसा मैं कहता हूं आप वैसा कीजिए जाकि खेच में काम करो क्य зам फोन करने की हिम्मत कैसे की? फोन करने के लिए हिम्मत की जरुवत नहीं होती है. उंगलियों की होती है. ऐसे? ऐसे बोलता है, गैंडे? ए तेरे भाई को. भाईया, भाईया, वो लाइन पर आ है. कौन है? अरे वही जिसने फोन किया है. नाम तो बता. वो कुमार जो सरसुती को भागा ले गया था. उसने क्यों फोन किया? अब ए भागोड़े, मुझसे बचने के लिए साथ समंदर पार चला गया. अवाज नीचे, सब के दिन बदलते हैं, तेरा भी घमंड तोट जाएगा. तू क्या मेरे घमंड को तोड़ेगा? वैसे तरी बेटी की चादी होगी नहीं, कोई आके उड़ा ले जाएगा. ओए! किस के अंदर हिम्मत ऐसा करने की? मेरे बेटे में? और किस में? और अब तक मेरा बेटा तो वहाँ पहुँच भी गया होगा. तेरी आँखों के सामने वो उसे मंगल सुत्र पहनाएगा. रोक सकता है तो रोक ले. अभी समय है. नहीं तो पच्टाएगा तू. फिर ना तू इधर का रहेगा ना उधर का. उस समय तू मुझसे बच गया. अगर तेरे बेटे ने यहां आने की हिम्मत की, तो उसके टुकड़े तेरे पास पार्सल करवा दूँगा. जलवाट? है सुनो, वो सरस्वदे का बेटे यहां आया है. तुम है जिस पर विश्या का उसके हाथ पैर बांध कर मेरे पास ले आओ. भी लौता हूँ. क्या हुआ अंकल? इतना गुस्ता क्यों कर रहे हैं? किससे फोटे हैं? एक पुरानी बात है. तुम्बो सर्फ छोड़ो चलो खाना खाते हैं. चली. यह क्या खिला रहे हैं मुझे? इतना नमकीन खाना कौन खाता है? नमकीन? और एक बात बताता हूँ आपको. बली ठाकुर जी के घर के खाने का स्वाद मज़ा आ जाता है. वैसे घर की महिलाएं जो खाना बनाती है, उसका स्वाद अलग ही होता है. आपको मैं कल का किस्सा वहाँ जो डाल बनी थी, उसका स्वादा वो डाल तड़का, जरूर मेरी पत्नी मिनाक्षी ने बनाया होगा, मज़ेदार था अच्छा, वो आपकी पत्नी है और परसो, पनीर बिर्यानी, किसी ने कितने कमाल की बनाई थी अरे, वो मेरी पत्नी ने बनाई होगी तुम्हें बता है, साची हर तरह की बिर्यानी बहुत बढ़िया बनाती है, पसंद कैसे नहीं आता बिर्यानी ने, चलिए, ये सब तो ठीक है लेकिन सासु माने जो भिंडी मसाला बनाया था मेरे तो देखते ही मूँ में पानी आ गया था उन्हें यहां से बेच के गल्ती कर दी आप यहां बैटके नमकीन खाना खा रहे हैं और वहां बल्ली जी रोज उंगलियां चाट रहे हैं जिसके नसीब में वही खाए ये सामबर दे, खाओ अब इसे देखो, ऐसा लगता है यह खुद कड़ाई में तलके आया ये क्या दाल बनाएगा चलो, भूप मिट गई वैसे उस घर की सभी औरतें बहुत खुश है बस उन्हें एक दुख है, पती का साथ ना होने का ये क्या बोल रहे हो तुम उस घर की तारीफे करना यहां बंद करो दिव्या की नाराज़गी दूर हुई उसी कोशिश में लगा हुआ हूँ तुम्हारे माता-पिता शादी के लिए मान गए? हाँ मान गए, यहां आने की भी सोच है तो उन्हें बुलाते क्यों नहीं? अरे कैसे बुला लूँ अंकल जी? यहां का तो खाना भी ढंका नहीं है और आपकी पत्नियां आपसे अलग रहती है वो इस घर में आएंगे तो सबसे पहले यही पूछेंगे कि आप सब अलग क्यों रहते हैं? अरे छोटी सी बात के लिए इतने साल अलग रहना अगर उन्होंने पूछा कि कल को दिव्या ने भी ऐसा ही किया तो मैं उन्हें क्या जवाब दूँगा? तो हमें क्या करना चाहिए? अपनी पत्नियों को वापस बुलाई यह बिलकुल ममके नहीं है तुम्हारी शादी के लिए मैं अपने साथ हुए इतने बड़े धोखे को भूल जाओ अगर यही तुम्हारी जद है ना तो यह शादी नहीं हो सकती यह तो कड़ पड़ा हो गई इतना बढ़क क्यो रहे? आपके इस छोटी सी प्रॉब्लम का मैं आपको एक सिलूशन दे सकता हूँ तो क्या है सिलूशन जल्दी से बताओ नाटक करना होगा आपने कभी नाटक देखा नहीं है क्या? अरे किसी भी नाटक में कपड़े, प्रॉब्स, किरदार सब नकली होते हैं शोख खत्म होने के बाद उन सब को लोटा देते हैं ठीक, वैसे ही आपकी पत्नियों को यहां लाएंगे शादी तक रखने का नाटक करेंगे फिर भेज देंगे इससे एक तीर से दो निशाने लगेंगे पहला ये शादी हो जाएगे और दूसरा, बल्ली ठाकर का घमन भी चूर हो जाएगा कार्तिक की योजना बहुत अच्छी है इससे नाग भी नहीं करड़ेगी और मूच भी बज़ जाएगी मुझे भी ऐसा ही लगता भीया यही सब बहुत हो ठीक है उन्हें ले आओ लेकिन उनके साथ कुछ भी गुटर्गू करने की जरूरत नहीं जैसे ही शाजी खत्म होगी उन्हें वापस भेज देना गुटर्गू ना सही, काओं काओं तो कर सकते हैं अगलती से मिस्टेक होई है सुनो हाँ भीया कहा है अपनी पत्नियों को आवाज दो मिनाक्षी साथ्षी अविता बहार आओ सुनो उसे भी बुलाओ किसे भीया तुमारी भावी को देखे भीया हम आपका हर काम नहीं कर सकते हैं आपको भावी को बुलाना पड़ेगा हम नहीं बुलाएंगे कल्यानी मिनू मिनाक्षी देवया अपनी माँ और चासियों से कहो घर चलाएं हम उन्हें लेने आये आप सच के रहें पापा तुम यही चाहती थी ना ऐसा दिन भी कभी आएगा मैंने सोचा भी नहीं था यह सब उसके कारण हुआ है वहीं रुको यह सब तो हमारे साथ रहेंगी पर तुम्हारी परच्छाई भी वहाह नहीं पढ़नी चाहिए तुम्हें याद रखना और मैं तुम्हें कभी माफ नहीं कर सकता हमारे बीच यह जो नफरत की दीवार है उसे कोई फरिष्टा भी आकर गिरा नहीं सकता अपने जहन में यह बात अच्छी तर बिठा लो भाईया मुझे उसकी बातों का बुरा नहीं लगा अगर तुम लोग खुश रहो तो मैं उसकी और भी कड़वी बातें सुनने के लिए तैयार हूं तुम मेरी फिक्र मत करो मैं अपना खयाल रख सकता हूं जिन्दगी की नई शुरुवात करो मेरा अशिर्वात सदा तुमारे साथ है चलो अब जाओ अगर ये वारतलाब खत्म हो गया हो तो क्या हम लोग घर जा सकते हैं आओ मिनू हम लोग पीछे बैठेंगे भाया मैं इन सब को पीछे बैठा रहा हूं जाओ पीछे वाली गारी बैठो कार्टिक कार्टिक मैंने सोचा था कि मैंने इतने सालों से जो सपना देखा था वो बस सपना ही रह जाएगा जो कभी पूरा नहीं होगा तुम मेरे लिए फरिष्टा हो मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं कैसे तुम्हारा शुक्रियाता करूं थांक यू यह लो तुम्हारी फैक्टरी का अनोसी मैं यहां फैक्टरी के लिए नहीं आया था मकसद पूरा करने आया था मकसद पूरा करने लेकिन कैसा मकसद कौन हो तुम मैं सरस्वती का बेटा हूँ मा ने भीज़ा है तुमने ये बात चुपा की क्यों रखी अगर पहले ही बता देता है तो आप इस शादी से इंकार कर देता है मेरी मा की वज़े से आपको पहले ही बहुत तकलीफ हुई है पर अब मैं उन तकलीफों को दूर करने के लिए आया हूँ अगर भुपेंद्र को पता चला तो वो तुम्हे मार देगा मैं मा के लिए मरने को भी तैयार हूँ बिटा अगर तुम्हारे बाप में जिंदगी में कोई अच्छा फैसला लिया है तो इस हीरे को दामाद बनाने का लिया है इस मैडम तो अगर मैं किसी का खून कर दूँ तो मुझे कितने साल की सजा होगी नेकी और पूछ पूछ आप खून कीजे आपका केस में लड़ लूगा लड़ोगे तो तब ना जब तुम जिंदा रहोगे मैं तुम्हारा ही खून करूँगी क्यों मैंने क्या किया है मेरी कहने के बाद भी उसने एक बार भी मुझे फोन नहीं किया और जब मैं कर्टियू तो उठाता है नहीं शायद उसका इंकमिंग बंद होगा और आपका आउट गोइंग आप पीछे कम जीरो लगाईए और आगे एक जादा ठीक है वो आपका रिंग शायद एक्स्चेंज में जा रहा है आप दाहीने हाथ के छोटे अंगोडिस से कैल कीजे मैडम बिल नहीं भरा होगा इसले करनेक्शन कैट गया कला दा दूगी भूल गये क्या कहा था तुमने गला काट क्या पेश कर दूँ गा मैडम जी एक काम कीजिए आप मुझे इंडिया पारसल कर दीजिए क्या करोगे वहां जाके जट मार के कारतिक को ले आऊंगा आओ बेटी इतने सालों बाद बिटिया घर पर आई है जाओ इसे अंदर ले जाओ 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 बेटी अचा कारतिक तुम्हारे माता पीता कब तक आने वाले अभी बात किये आता ही होंगा अच्छा मेरे पिताजी और वो मेरी माँ यहां फिसलने के मोके काफी है कहीं ठिक ना मत पागर हो गया मैं स्वाती से कह रहा हूं तुमसे नहीं अच्छा तो फिर ठीक है अरे रुको भाई मैं कोई नेता थोड़ी हूं मैं तो इनका चाहता हूं ज़रा मिलने तो दो पापा यह दिव्या के पापा हाई हाई भाईया कैसे हो हाई मिस्टी जिसे संया बनाना था उसे भाईया बना दिया अरे कार्थिक तुमने बताये नहीं कि तुम्हारी एक छोटी मेहन भी है यह आज ही पैदा हुए मतलब यह सालों से विदेश में अरे बाई तुम लोगों में जगडा हुआ है क्या ऐसे दूर दूर क्यूं खड़े हो अरे ने ने यह को देखकर भी आईसा ही लगता है यह कौन है जो मेड़क की तरह कर रहा है यह दिवया के चाचा है कलाब मेरे भाई साब आपकी पत्नी बहुत सुंदर है आपकी जोड़ी अच्छी लग रही है मैं तो कहते हूं शादी के लिए सिफ लड़की का अच्छा होना ही काफी नहीं है परिवार भी अच्छा होना कार्टीक तुम दोनों के जोड़ी भी अच्छी है अरे सुनो उचलने की जरूवत नहीं है पहले मैं इनकी खातिरदारी लोंगा उसके बाद विश्वास करूँगा अगर सुआती को लेकर नहीं आता तो क्या करता तुम्हारा मेनेजर मेरी बेटी के पीछे पड़ा है उस बहुए बहुलिट जिए अबैकर तुम्हारे बहुलिट थिम्हारे बहुवाव मेनेजर लारा यह अरे वो आगया कौन आगया अरे वही कौन अरे भी तो बहुले शरवस्थिका पीटा यह तो उसके बच्पन का फोटो लगाया है क्या अंदर कोई आइडी कार्ड या सरस्वती के साथ कोई फोटो होगी देखो है कि नहीं इंग्लिश में लिखा ना मैं पढ़ा देखो मैं चौथी फियल हूँ इससे कैसे पता यह फोटो भी इंग्लिश में होते हैं क्या अंकल यही है वो लड़का इसमें जो फोटो है वो इसी लड़के का है आज तो मैं किसी को नहीं छोड़ूँगा हिंमत कैसे हुई आने के मैं उस लड़की को उठा कर लिजाऊंगा है चुप हो जा वरना इस शेर को चुप कर आओगे तम सब को ऊपर भेज दूँगा मैं जा को उठाने आया है मैं देखता हूँ मारो और निकालो इसने यहां से स्वारी यार जोर से तो नहीं लगी ना एक और मुक्का लगता तो वहीं धेर हो जाता आप स्वाती क्यों कर रहे हैं तु पाकल है क्या भूल गया मैंने तुझसे क्या कहा था मुझे दिव्या से शादी करनी है तो स्वाती किसलिए उसे एक्टिंग आती है क्या अच्छा है लेकिन स्वाती का बाब एक नमर का लाल ची अरे पैसों के खातिर वह अपना जमीर भी गिर्वी रख सकता है कौस्तुप मैं तरे दिल का हल समझता हूं तुझे स्वाती से शादी करनी है करनी है वो मैं कर ले जाए जाएगा उसके साथ शादी करेगा हाँ करूगा जब इसने सब कुछ मानी लिया तो बाते क्या कर रहे हो खतम करो इसे एक मिनट ढूप जाओ इसे मार के क्या फाइदा होने वाला है दिव्या और मेरी शादी इसकी आँखों के सामने होगी फिर इसके बाप की और इसकी बोलती बंद हो जाएगी अब देखता जा यहां मेरी और दिव्या की शादी की शहनाईया बजेंगी और वहां तेरे माबा तेरी हार पे रोएंगे मैंने सही कहा ना बलकुल सही कह रहे हो तुम जब तक शादी नहीं हो जाती यह यहीं पर रहेगा अच्छा ये बता मैं अभी आता हूँ यह मैं किस चकर में भास गया कहीं यह लोग भी तो अरे नागेंद्र देवेंद्र धरमेंद्र सब नीचे आओ अरे कहँ हो सब आया आया भी अ ढूल अरे कहाठ चाह कुलर रहें था अ कहा गये है अरे कहा गये जलिब आ कि उसने अलमारी को खोल दिया है मैं देखे राता हूँ मैंने कहा था ना दूरी बनाके रखना जो सब यहां हॉल जो जाओ सुने सब लोगों ने कल से सब हॉल में लेचलता हूं ऐग कहा जा रहा है मैंने का भी से यहीं सो जाओ लेगन भाए 5 मैं थोडी दिर में आता हूं क्या हूफा की सालो के भोड़ाने कालेइन जो भया, मैं आपके साथ सो जातौ weren't you सब तेरी वज़े से हुआ मैं आपके कमरे में सुजांओ क्या किया का तू हम्मारे कमरे वे नमें सोएगा मार बारो हाह, ठीक है अरे आर बधा आधा मछ्चोरों ने काट-काट कर छूस लिया भाके इनोंने एए देखो कौन है यह यहाँ इसे यहाँ का पता कैसे मिला अबे ओ चपडगंजु तुभारा काल आ गया है अपने काल को अच्छी तरह से देख लो एए कौन है तू मुझी कर रात कहते हैं और जली को हाथ विश्रनायत नहीं हूँ लेकिन हूँ उससे भी खतरनाथ नाम है मेरा संगत राव काम क्या है वो बको? होने वाले दूले को तुमने कैयत करके रखा है यह ना इंसाफी किसली है? यह रईसों का रईस बहुत बड़ा रईस जादा है अगर यह चाहे तो सारे नक्सों सो तुमारे गाओं का नाम मिटा सकता है यह लेक पी से होता है ब्लैक और मैं हूँ काला मेजा सारा उन मुझे लाके दे दे जबान खी चुरूँगा पक्वास बंद कर तुने इस कटार की धर और इसके वर को तेखा नहीं चपडगंजो लेकिन आज मैं इसे तुझे दिखाऊंगा अगर कचूंबर बनाने पे आजाओ तो यह मिक्सर ग्रांडर से भी तेश चलता है तो क्या नोठंकी कर रहे हो मेरे जोश को तुन नोठंकी समझता है हमारे घर के होने वाले दूले को कैट किया है इसको इसको ने तो और किसको जाती थोक के लेने आया हूँ जरुआ से जादा बोल रहा तो यह तो मेरी पूल खोल देगा मेरी अगली सास लेने से पहले वो गाड़ी में होना ची और तुम सब उड़न छो इसलिए छूँ छूँ तन के खड़े हो के यह दिखाना चाहता है कि मैं तुझसे टिंगू उंगली छोटी हो या बड़ी लेकिन साथ मिल जाए तो बन जाती है मुका जादी तक इस लाल टमाटर को भी अंदर रखो उसके बाद दोनों को समाप्स कर दो लाल टमाक है मेरे लिए मेरा खांदान नहीं आया लेकिन आप इतना रिस्क लेकर मेरे लिए आए आप तारीफे काबिल है तु क्या कह रहा है वे मैंने तेरे लिए कोई रिस्क नहीं उठाया तो आपने मेरे लिए रिस्क नहीं उठाया बोला नहीं उठाया एक बात बता याद शादी के बाद इन लोग हम दोनों को मारने की बात कर रहे थे तो फिर शादी किस की कार्तिक की है पर दो आपको तुम हटो वहां से आप मुझे निकाल तुटसे बात करनी है अरे यह यह लड़की कौन है अग भुपेंद्र की बेटी है तो तेरी शादी इसी के साथ है तो वो रिष्टा तोड़ दिया मैडम को पता चलो तो पता है मेरा क्या होगा वो तुम्हारा सर इस शादी से तुम्हें कितना मिलता है तो मिलियन यूरोस मिलेंगे मैं तो तुम्हें तीन हसार करोड देने की सोच रहा तो आखर तुम्हें मना किस ने किया अगर तुम्हारी मैडम की शादी किसी इंडियन से नहीं होती तो उनकी प्रॉपरटी ट्रस्ट में चली अब तक मैंने फ्री में सला देके कईयों की लाइफ बदल दी अब तुम्हारी सला लेकर मैं अपनी लाइफ बदल दूँगा अनुष्का इस माइन फूचर वाइफ कॉलिग हेलो अनुष्का कार्तिक से मिले क्या बोल रहा है वो देखो बहुत जल तुम मेरी पत्नी होने मतलब तुमारी शादी में बहुत धुमधम से करूँगा तुम हनीमून की तही आरी करो ठीक है मेरी तो निकल पड़ी धन्यवाद दोस्त लव यू अरे वाँ आपका घर तो बहुत खुबसूरत है अचली वह मां को गाओं के घर बहुत पसंद है अरे असा क्यों कह रो ये जराइदर आएंगे एक मिलट कार्टिक बेटा तुम्हें इस पिंजरी जैसे घर की क्या जरूरत है तुम्हारे पास तो बहुत बड़ा बगला है अब कहानी में नया मोड आएगा देखते जाओ ये आप क्या कर रहे हैं आपने पूरी जायदाद सरुस्थी के नापर कर द बस घर की बाते चल रही है ये घर भाड़े का तो नहीं है अरे घर तो हमारा ही है काज़ात किसी और के पास है और वे विदेश में रहते हैं उसे नहीं बुला सकते अब ये क्या नया नाटक है आपने कहा पहले रेजिस्ट्रेशन होगा फिर शादी होगी तो ये सब क्या ह अगर घर नहीं दे रहें तो शादी रोग देते हैं देखा पिताजी नाराज हो गया अब क्या होगा अरे हमारे गाओं में बहुत उपजाओ समीन है वो आपको दे देंगे ये समझ लो की जमीन सोना उगलेगी जमीन से मेरी मा को क्या फाइदा उनके नाम पे पहले ही बहुत दुख हुआ तब पहला दौरा पड़ा क्या बिली को नहीं मेरी मा को एक बार माने हीरे का हार मांगा था पिताजी मोती का ले आ है इस बात से भी मा को बहुत दुख हुआ उस दिन मा को दूसरा दौरा पड़ा था ज़ूट बोलके नाटकरे अचीब आद मिये कह र नाटक अंकल जी एक आइडिया है कैसा एडिया एक और नाटक क्या मतलब अरे जैसे हम अपनी वीवियों को यहां पर लेकर आए उसी तरह सरस्थी को यहां लाएंगे दस्तखत करवा के भेज देंगे समझदार हो उसकी शकल भी नहीं देखना चाहता और मैं नहीं चाहता म मेरी माँ को एक और दिल का दोरा पढ़ा अरे मेरी बात तो समझो भाईया मान जाईये इसके माँ को कुछ हो गया तो शादी नहीं होगी वैसे मैं चाहता तो नहीं पर तुमारे लिए मान जाता है टैंक यू अंकल मेरी बात रखने के लिए सुनो अबया सbecca सरस्वादी के बेटे को बोला के लाओ कि मुझे नेनमें से क्यों ऊटाया आरे माबाप को फोन कर जूँ हो कौन से माबाप को कितने माबाप है तेरे तुमारे समझ ville मा भा या मेरी समझ वाले कौन बोल रहा है हलो दुपेंद्र बोल रहा हूं महापु आप हां मैं ही बोल रहा हूं सुनो दिव्या की शादी पक्की हुई है तुम अपने पती को लेकर आ जाओ हम जरूर आएंगे सुनो सरस्वती आ तो रही है लेकिन उसके साथ ज्यादा घुलने मिलने की कोशिश मत करना यह मत भूलना कि यह सब हम सिर्फ एक नाटक के लिए कर रहे हैं जैसे हमारा काम हो जाएगा हम उन सब को वापस भीज़ देंगे समझ गए आपने जो कह दिया वह हमारे लिए पत्थर की लकीर है कार्टिक मेरे साथ आओ क्या हूँ यह सब क्या हो रहा है कार्टिक यह सब तुम्हें मजाक लग रहा है क्या मेरी मा और चाचिया यह जानकर बहुत खुश है कि मेरे पापा और चाचाओं ने उन्हें अपना लिया है जब उन्हें पता चले अगर नाटक नहीं करेंगे तो इने साथ कैसे लाएंगे इतने सालों बाद ये सब एक साथ आये मैं इस परिवार को खुछ देखना चाहता और अगर उसके लिए जूट भी बोलना पड़े तो मुझे नहीं लगता वो गलत है मैं सब कुछ ठीक कर दूँगा विश्वास कराँ भाईया भाईया उस लड़के का नाम कार्तिक है और ठाकुर अपनी बेटी की शादी उससे करवा रहा है मैं यहां मातम मना रहा हूं और वो वहां शादी की शहनाई बजा रहा है ये शादी किसी भी हाल में नहीं होगी समझे करेंग। आप सब आप सब कैसे हो हम सब बिल्कुल ठीक हैं आओ अरे अंकल थोड़ा मुस्कुराइए नाटक है नाटक ठीक हो कहो सफर कैसा रहा अब बहुत अच्छा रहा धग गया होगे अंदर चलो अनुष्का यह यहां पर अचानक कैसे आदी लगता है मेरे दिन भर गया हम दोनों के दिन भर गया है अब क्या करें कुछ तो कर नहीं होगा वर्नक का है काम से हाई बेबी यहां इंडिया में मुझे देखे तुम सप्राइज हो गए ना शादी गाव में कर रहें यह पहले क्यों नहीं बताया जगा कितनी अच्छी है इतने दिनों में एक फोन भी नहीं किया तुमने मुझे यह लड़की आंटी क्या यह साब इस घर के नौकर है कपड़े तो अच्छे पहने अनुश्का यह घर के बड़े हैं इनके पाऊ नहीं चुओगी थोड़ी सी मौटन टाइप की है नाइस टू मीट यू हमारी शादी के लिए घर अच्छे से सजाना सब अंदर चलो तुम भी बहुत मैंने कार्ति को लाने के लिए भीजा था वेकेशन पर नहीं यू इडियट दाद दिखा के हस क्या रहे हो तुम एक मिनिट अंदर आओ तुम्हें दिखाती हूं बाई कार्तिक बाई कार्तिक अकेले में अंदर बुलाया है निकल पड़ी जीती रहो मेरा आशिरवाद है कि तुम दोनों हमेशा खुश रहो इतने सालों बाद यहां आकर मुझे बहुत अच्छा लग रहा है पापा अनुष्का को यहां क्यों ले आए वो बात यह है न बापु ने फोन किया था प्लान कामयाब हुआ कार्तिक शादी कर रहा है अच्छा आप टिकेट बुक करिए मै मैं पैकिंग करती हूँ कार्तिक शादी कर रहा है मतलब हम चाहते हैं कि कार्तिक की शादी विदेश में नहीं बलकि गाउ में होनी चाहिए इसलिए हम गाउ जा रहे हैं तो हम इंडिया अगर मैं यहां हूँ तो शादी किससे करेगा यह क्या कह रही हो तुम्हारी भी तो करेंगे तुम्हें फोन लगा रहे थे गाओं में शादी मुझे ये बात सुनकरी एक्साइटमेंट हो रही है अंकल यह आप कार्टे को मत बताना मैं उसे सप्राइज दूगी अभी कोर मसीवत को छेलना होगा वैसे मुझे कौन सा रंग जाचेगा लाल रंग वो भी अपके गाल पर कोई रंग नहीं चाहिए मैं ऐसे ठीक हूं यार यह लीजे भाबी आप अच्छी लगेंगे वो तो ऐसे ही कह रहा था मैं चलो दुलहन को बुलाओ आके साड़ी पसंद कर ले अरे बाप है ये दोनों हेक साथ है और फुल जड़ी है अरे पहले जाके अनुश्का को संभाल अगर कुछ कड़बड होई तो तुभारी भी शादी नहीं होगी जाचा मैंडम जी रुखिये क्यों क्या हुआ यहां के संस्कारों के हिसाब से आपके कपड़े कुछ ठीक नहीं है मैंडम आप पूरे कप्ड़े पेंगे आई है ना यह साड़ी कैसी लगी जरा दिखाओ यह क्या है दुलहन के लिए यह सारी मेरी नौक्राण्य भी ऐसी साड़ी नहीं पहनेगी मुझे यह इही तुम्हारी पसंद पूछी में किसने, ये मुझे नहीं पसंद दुलहन ऐसी चीप साड़ी पहनेगी, कितने की है ये? पचास हजार की है, या? दुलहन की साड़ी दस लाग से कम होनी नहीं चाहिए सिर्फ साड़ी नहीं, हर चीज महंगी होनी चाहिए I want a grand wedding गुष्से में भी ये पठाओ का लगती है रे ऐसे ही घूरते रहे तो आखे बाहर निकलाएंगी ओ, सही का, मैं आखों पर चश्मा लगा लेता हूँ तुम दूलहन होना कार्तिक तो तुम कुछ क्यों नहीं बोल रहे हो सिर्फ खड़ी-खड़े तमाशा देखना है यहां शादी करने के लिए कितनी excited team है पर यहां आके देखा तो शादी के घर से ज़्यादा ये कोई चिडिया घर लग रहा है पता नहीं मैं यहां आई ही क्यो मैं जो चाहती हूँ वैसा ही होना चाहिए छोड़ो यह पावली कम है यह होती कौन है मेरी बेटी की शादी में दखल अंदाजी करने वाली होने वाली पत्नी को काबू में राख आप बिल्कुल परिशान मत हो ये शादी के बाद मैं उसे काबू में रखोंगा अरे तुम्हारी पत्नी को ये क्यों काबू में रखेगा बुजर्गों के पास तज़्युर्बा ज्यादा होता है ना काबू में आ जाएकी शाय है या बगता है चल निकल यह क्या बात कर रहा है और ये ये क्या हो रहा है यहां पर आप छोटी छोटी बातों पे भड़कते क्यों हैं मैं तो ऐसी चीजों को नजर अंदास करता हूं मेरे माबाप डांटे तो फर्क पड़ता ये तो महमान है छोड़ी है वैसे ये साड़ी अच्छी तो है क्यों नहीं वो लड़की सही कह रही है पता है मेरे घर की नोकरानियां ऐसी साड़ीयां पहन कर सबजी खरीदने जाती है पोच्छा लगाने के काम आएगी है सुनो इस साड़ी को कल बाई को दे देना वो इससे पोच्छा लगाएगी पापा ये क्या कर रहे है अगर मेरी मा को दिल का दौरा पढ़ा तो मैं बोल गया बेटा और सुनो ये तो हम बाद में देखेंगे घर का क्या हुआ दो दिन बार शादी है रजिस्ट्रेशन कब होगा अगर ऐसा नहीं हुआ तो शादी कैंसल एलान करता हूँ मैं उससे हस्ताक्षर जल्दी करवाने है हमारी बदसुलुकी वो भूली नहीं होगी आपने ही ये घर उसके नाम किया था अब वो वापस क्यूं देगी उससे जबरदस्ती करवाएंगे वो राजी हो भी गई तो उसका पती मानेगा क्या ज़रूरत पड़ी तो उसके गरदन पर चाकू रखकर उससे हस्ताक्षर करवाएंगे ज़र ये पकड़िये आए ना आए ना मैं आपके पास ही आने वाली थी सबको उपहार देने ने ये आपके लिए और ये है ये तुम्हें पास रखो मुझे तुमसे कुछ बात करनी है कही है पिताजी ने तुम्हें आनाच समझ कर ये घर तुम्हारे नाम किया था अब भाया को ये घर किसी और को देना है इसलिए तुम्हें कागजात पर दस्तखत करने होंगे अरे ये बात है, आप जहां भी कहेंगे न, मैं उन कागजातों पर दस्तखत कर दूँगी, आप कागजात बन्मा लीजिये हमें जायदात की कोई लालसा नहीं है, हम चाहतें कि बस आप पुरानी बाते भूल जाए आपने इस अनात का इतने लाड़ प्यार से पालन पोशन किया, और एक ही पल में पराया भी कर दिया ऐसे एक भी दिन नहीं था, जब इसने आप सब को याद नहीं किया होगा खुद को कोस्ती रही कि इसके वज़े से परिवार तूट गया, और इसी बात की हम आपसे माफी माँगना चाहते है, मन बढ़ा करके माफ कर दीजिए आपने जब हमें शादी का नियोता दिया, इस घर में आने दिया, तब इसके मन को एक अलग ही सुकुन मिला है वैसे भी इस जायदाद पे मेरा कोई भी अधिकार नहीं है बापा ठीक है, तुम दस्तखत करके यहां से जा सकती हो ओ, चले एक मिनिट क्या देखा अपने उसे इस जायदाद से कोई लिए न देना नहीं इतने सालों से हम उसे गलत ही समझते आएं लेकिन फिर भी उसके दिल में हमारे लिए इज़त ही है तुम भी उसकी चिकने चुपड़ी बातों में आ गए भूल गए उसने हमारे साथ क्या किया था कल्यानी, ये उपहार में तुमारे लिए लाई हो हाँ जोड़ती हूं तुम्हारे तुमने जो धोका दिया था उसे हम अब तक झेल रहे हैं बड़े मुश्किल से हमारे पतियों ने हमें अपनाया है जाओ इसे अपने पास ही रखो मा आपको पता भी है कि आप सबके पतियों ने आपको क्यों अपनाया है इनकी वजह से रहने दो मुझे कहने दीजिए आज मैं सच बता कर रहोंगी क्या मतलब है तुम्हारा कार्थिक इनी का बेटा है सच उगल्दी है तुम औरते को इराज ही नहीं रख सकती मुझे बताना पड़ा कार्थिक क्योंकि यह लोग जानता हूं सब सुन लिया मैंने देखिया अंटी मेरी मा से एक गल्ती हुई है जिससे आपको अपने पतियों से 20 साल दूर रहना पड़ा लेकिन इस एक बात की बचे से मेरी मां हर दिन खुद को कोस्ती है उसी गल्ती को सुधारने के लिए मेरी मां ने मुझे यहां बेजा है और इन्हीं के कहने पर मैंने आपको अपने पतियों से मिलवाया मुझे उमीद है अब आप इन्हें माफ कर देंगी हम एक शमा कर ऐसा मत कहो बिना सज्जा ने तुम्हें इतना कुछ कह दिया तुम्हें इतनी कड़वी बाते सुना दी मुझसे नाराज तो नहीं हो ना और मुझे भी माफ कर दो और मा यह तुम्हारे लोग्री तुम्हों ना है ठेक तुम्हारी प्रOULपलम तो सौल्व हो गई अब सौलव करते हैं तुम्हारे पतियों के पॉल यह जिदाएब बताश नहीं हो रही है अन्नु बेवी की बहुत याद आ रही है जाके मिल के आता हूं उससे मेरी जान आखिर ये तुने चादर क्यों ओड़ ली है आशिक से भी क्या शर्वाना है ये कमसिन काया जाने जाना क्यों मेरे छूने से गुद्गुदी हो रहे ये क्या ये पक्ता ये क्या कमाल है मेरे छूने से जटका लगा तुझे मेरे हाथ में बिज़नी का करंथ है जाने मन जबसे मैं इस घर में आया हूँ दिन और राथ मैं तुझे अपनी उगोष में लेना क्यों तुम भी मुझे अपनी आखोश में भेषा जानो जुसौही का ना? अब आप जाओ आजा मेरी चान अजा मेरे दिवाप रहे खुपना किसे का लंगुँश अब बोल इनमे से किसे चेड़ने आया था जानो! किसे समझ कर मेरे पास आया था? सज मोल कितनी पिया तुने? वाटर पिया है यह खमारो उसे, बारो! ने गिरे हुए हो, बोलो! कम्रे में क्यों गए थे, बोलो? बताओ! क्यों हो रहे थे? बोलो वरना गला दबादूंगी! जो! क्या उसे बताओं कि तुम्हारे लिया था? ऐसे गिरे हुए इंसान को तो छोड़ना ही नी चाहिए! क्या करूं कातिक? जब से तुने मुझे उसके सपने दिखाये, मैं बैग गया हूँ! जैसे शेर लोंबडी को देखने पर आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है! इंकी शकले देख, मार देंगे तुझे! कहानी बना के निपता दे इसे! अच्छा तो ये बात है, बैर तो पहले बताया क्यों नहीं? अंकल जी इस एक प्रॉब्लम है! कैसी प्रॉब्लम है बिटा? कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, इसे नीन में चलने की बीमारी है! अगर गलती से किसे हिरोईन का सपना देख ले तो नीन में घर में उसे ढूड़ना शुरू करता है क्या ये सच है? कभी-कभी तो मैं भैसिया को भी हिरोईन समझ के लिपड़ जाता हूं चुब बैठो बरना चलो जाओ सब ठरकी ये सब क्या है संकट रहा हूं मैं खुद नी यानता हूं क्या कर रहा हूं मैं जानती नी थी कि तुम इतने गिरे हुए इन्सान हो अगली बार से एसी हरकप की ना तो तड़ी जबान है यह जैट वजह दाकेलता है मुझे दाकेलता है करिए उन फूलों को वह ठीजित लेया वहाँ पीछे अंगर में सध्य लगाई चाहिए ऐस क्यों हल्दी प्हले पेहले मुझे लगनी चाहिए ऊसे क्यूं लगा रहे है फिर मुझे भी हल्वी लगा और अश्छा लगता है अगर तुम्हें इतनी दिक्कत है तो जा के खोदी हल्दी लगा लो आपको जादा ही बोल रहे हैं जलड़की इतना चिला क्यों रही है आज तो यह बिलकुल आइस क्रीम लग रही है फिर शुरू हो गई ना यहां क्या चल रहा है समझ ही नहीं आता कार्टेक क्या है यह सब अर बात कार्टेक से क्यों पूछती हो आप ह दुलहन कौन है में या वो आकरी में दोनों है हां देखो अनुष्का ऐसी शादियों में दो लड़कियों को सजाते हैं एक होती है दुलहन और एक होती हो उसकी सहली अब अगर वो दुलहन है तो तुम उसकी सहली हो और अगर तुम दुलहन हो तो वो तुम्हारी सहली है इ लिए इसे भी लगा दो इस नक्चडी को यहां से जल से जल ले जाओ जबान को लगाम दे अगर मैंने लगाम छोड़ दी बुरा होगा तुम यहां क्यों खड़े हो चलो ना चलकर तैयार हो जाओ महुरत निकला जारहा है क्या मेरा मतलब है कि दुला है तो तैयार होने में समय लगेगा ना आच्छा जाओ जाके तैयार हो जाओ जाओ जालो अनुष्का काशपली भैया भी आज यहां होते लेंजी अब आप लड़की को बुला लीजिए साथ में यह क्यों आ रही है क्योंकि भैया वो दुलहन के सहली है बेटी तुम बड़ो का अशिरवाद लो अशिरवाद लेने का मोहरत खतम हो जाएगा इसलिए अरे अपनी बीवी को अपने पास रखना क्यों नहीं सीखते हैं तू मत बोल टराने की जरूरत नहीं है तराने की बात तुम चुप बैठो मुझे बोल रहा है मुझे आशिरवाद वो दुलहन की सहली है अब लड़के को बुलाइए यह सूप चूट एक बात बताओ यह तुम्हारी पपी क्यों ले रही है यह विदेश में बहुत ही आम बात है अंकल हमारे तेश में हम पैर पढ़ते हैं यहाथ मिलाते हैं वहां ऐसे गले पढ़ते हैं अगली बार से मैं भी यही करूंगा मेरा चानू डबल सीट बैटके खुश हो रहा है ठीक है मेटा ले ले तेरे दिन है आगे मेरे भी आएंगे अरे लड़की के चकर में होस्पिटल के चकर लगवा रहा है यह भांजा मेरा और यह लेटे लेटे होस्पिटल का बिल बढ़ा रहा है तो क्या तैय हुआ कुछ तैय नहीं हुआ आप आईए पांच लाग का बिल हो गया कब तक चुकाओगे एक सलाद हूं वो क्या इनकी दोनों किड्निया बेज दीजे पांच लाग मिल जाएंगे और यह सारी मशीन आप कर देता हूं आप पर नाम भी नहीं आएगा यही बे स्मार्टफोन ले लेते हैं इसका भेजा तो किसी काम का है नहीं उसका हम क्या करेंगे उसे हम कबारी को बेज देंगे याद है ना इसके चक्कर में कितनी दुलाई हुई है हमारी क्या क्या रहा है है क्या है स्मार्टफोन नहीं चाहिए वो मैं ले लूगा अरे पीछे तो अरे मैं तो आपके अच्छे क्या रहा था पुरा मान के तुम बात ही ऐसी करते हो चोटे यह रख ले इतने सारे पैसे खुश होने की जरूरत नहीं है किसी को अगवा करना है अगर मैं फस गया ना तो तुम शहर छोड़कर सीधा गाउं चले जाना जादा फेको मत तुम से मुझे क्यूं मारा गाल पर मच्छर था ठीक है चल काम पर ध्यान दे जोर से तो नहीं लगा चल अब सब सो गया हूंगे काम करते है बिजली बिल्कुल सही वक्त पर गई है अब आएगा मजा मुझे तो डर लग रहा है अरे डर के आगे ही बीवी है सुब शादी के बाद उन सब को उनके घर वापस भीज देंगे हमें जो भी करना है आज रात को ही करना पड़ेगा और भाहिया का क्या अरे उन्हें भूल जा और यह देख बेहोश करेंगे फ्लोरिफॉर्म से इसे लगाते ही वो बेहोश हो जाएंगी उसके बाद तो मौजा ही मौजा कबाल का प्लान है बड़े भाईया यह दुलन को कैसे पहचानेंगे तू ना घोंचु का घोंचु ही रहेगा दुलन के हाथ में महंदी और पैर में पायल होगी उसी को उठा लेंगे इतना सब कैसे जानते हो मेरा कोई बॉइफ्रेंड बन जाओ लगता यह नीन में बर्मणा रही ह अरे इसके चक्कर में बाकी सब भी उठ जाएंगे दुल्हन यहां नहीं अंदर कमरे में होगी चलो नहीं छोटे इनी में से होगी अरे दुल्हन सबके साथ ऐसे जमीन पर नहीं सोईगी अंदर बिस्तर पर सोईगी ज़रा दिमाग लगाओ और चलो तो क्या मैं है हाँ यह है यह ऐसे अपनी शगल दिखाएगी चीटी काटके अरे मेनाक्षी तुम यहां पर हो क्या गोड़ी बेच कर सो रही हो चलो मेरे साथ अरे मैं कब से ढूंड रहा हूं तुम्हें अरे उठो भी क्या है सोने दोना अरे तुम और कितना सोओगी मिनू चलो नहीं कुछा वर्ना मैं चला जाओंगा यह कौन है क्या पता वो मेरा भाई था अब यह कौन है उसका भाई है वो सोने क्रिप्या करके तश्रीफ और मेरे साथ है आज मेरी प्लैनिंग है पूरी हमारी प्रेम कहानी नहीं रहेगी अधूरी कोई आया अगर बीच में तो निकलेग कुछ नहीं देख लूँगा अब ले जा रहा ना ले जा है अब यह कौन है एक लौती पत्नी है समझ जाओ ओ लौती पत्नी है तो नेक कमें जेरी मत कट निकल याज़ कटी सब डबल सीड जा रहे मेरे पार सो साइकल ही नहीं इसमट कौन फोन कर रहा है हलो चोटे आ बोलो बड़े क्या बात है चोटे तु यह ना और कौन होगा तुने अभी तक चाय का पैसा नहीं दिया दस रुपए के लिए चूरो रो जल्दी से दुनन को ढूंडो वरना तोनों पकले जाएंगा फोन रखो कार्थिक तुमें ज़रा भी डर नहीं लग रह दुलिह की चिंटा मत करो सब ठीक हो जाएगा मैं हुने मुझे नहीं पोऽट डर लग रहा है ऐसा कहता हैं डर को दूर करने के लिए किस करना चाहिए यह कौन कहता है मैंं επी यहां तो प्यार का फवारा उड़ रहा है हम तो एक बून के लिए तरस गए हैं मेरी बाटब कहा है स्वाथी स्वाथी पता नहीं कब आएगा मेरे सपनों का हीरो मेरी तो किस्मत पिछकी हुई है चलो तुम उठो मेरे साथ चलो अचानक बिजली कैसे चली गई क्या हुआ होगा फ्यूज उड़ गया होगा मैं देखता हूं जा देखो वो ट्रिप हो गया 사랑 शुक्त करने जा लंगूर आ रहा है भोमी परिया भूमी प्रिया अब कहा जा रहा है भूमी प्रिया को ढून रहा हूं अज रात की वह हीरो इन है अब ये क्या हुलिया बना रखा है ये प्यार-भबरा गीद गाने के लिए मैं ूक पर्षय क्यो अच उस तरह रहा हूँ दफ़ा हो जा रहा हूँ अरे बज़ किया रही बहुत जोर कमर थाई यह रोश्णी अचानक कैसे आ गई इस फिर से किसने उपर किया रोश्णी इस गॉन मस्ती इस ओन नहीं कहा हो कहा हूँ वह देख लीगा तो तुम लोग कौन हो दूले के दोस्त है दूला मैं हूँ तो फिर आप दूलन के दोस्त हैं सच सच बताओ क्या चुराने आयो दूले भाईया बताओ ने वह हम कोई तुम यह क्या कर रहे हो मैं क्यों है वो छोड़ो उन्हें अनुष्का के रूम में क्यों भेज़ दिया अरे उसका अपरन करने के लिए क्या मतलब वो यहां से जाएगी तभी तो हमारा काम होगा ना कौन सा काम है अरे भूल गय क्या कल आखरी दिन है कल अगर 12 बचे तक उ अनुष्का को उठाले लें अनुष्का को उठाले लैन के मुताबिक तुम भी अनुष्का के साथ किड्नाप हो जाना और फिर सही वक देखकर मंगल सूत्र निकाल के शादी कर लो सबसेट चलो काम पे लग चाओ कमरे में तो आ गए लेकिन दुलहन कहा है अरे लगता है अ हम पेस्ट कंट्रोल वाले हैं कौन सा कॉक्रोच है हम लोग नट बोल्ट कसने आये हैं शायद वो आगए शोर मत करना अरे यह क्यों आए है कुछ वक्त के लिए पकड़ो मेरी दौफा अरे मिनाची यह क्या कर दिया तुमने खुद पे चड़क लिया मेरी लूंगी लगता इन्हें जूर का जटका लगा है अरे यही दुलहन है अरे देखना पैर में महंदी हाथ में महंदी यही दुलहन है एक बार इससे तदिक कर लेंगे तो अच्छा रहेगा यह सही कहा तुने हलो तुम ही हो ना निकलो मेरे कमरे से यानि यह दुलहन नहीं है चल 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 च तो इसका श्वात कैसा लगा अच्छा लगा दुलन बहुत भारी है भाई तभी तो मैं उठा रहा हूं तुम दोनों चोर हो ना मैं टिंगू और या लंबू हम अगवा करने आए हैं अपरन करता हुआ मैं तुम को को देख लिया तुमने मुझे देख लिया अब मैं श्योर मचादें तुम्हारा क्या होगा यह तो सही कहरा छोटे तो आप क्या करें यह करें मुझे भी साथ मिलेment के लगा अच्छा लग्टा ग्यास खा करेंजीम भ्री मेरें लोट डाल देता हूं पकड़ पकड़ छोटे जा बात है भाई एक पे एक फ्री चलने चलने मूँ क्या देख रहे हो निकाब निंगा लो कौन हो तुम लोग और यह सब क्या चल रहा है यह कौन है अरे यही तो दुलन है यह लड़की दुलन नहीं है दुलन कोई और है चोप रहो मैं ही दुलन हूँ मेरी ही शादी है भांजे यह क्या बोटाला है बस कुछी समय बाकी है अगर पंद्रा मिनिट में मैंने शादी नहीं की तो तीन हजार करोड गए समझो अनुष्टा सेरा और मंगल सूत्र रड़ी है इन सारे मौझूदा लंगूरों में से एक ही अंगूर तुम्हारा मीठा है और वो मैं हूँ किलोना नहीं असलिए मंगल सूत्र पहना आओ मुझसे शादी करो वटना गोली से उड़ा दूगी चलो मोहबब भी किसी और तुमने मुझे किता बना धोका दिया मुझ जैसे को छोड़के तुम इस लंगूर से शादी करोगी ये तुम्हारा पती तो क्या चप्रासी बनन कि खाजा। अब लेएर को मिडाउन और मिडाउव से घेर रखा है लेकिन वो भागा दूड़ी कि भाहें! मग्रोव जोकर को! मग्रोव से ठोड़ना मार! ओ मैं गाड़! जाल जाना मैं समाल हुआ सुनी जी अब दिव्या कई नजर नहीं आ रहे है क्या कहा जा सकती है पता नहीं कहा चलिए गए उन्हें सब जगा देखा उन्हें तो अनुष्का को उठाने बोला था दिव्या को क्यों ले गए भुपेंद्र तेरी बेटी मेरे कबजे में है उसकी शादी मैं अपने छोटे भाई से करवा रहा हूँ देव देव आकर आशिरवाद दे मोहुर्त में आदा घंटा बाकी है अगर तुझ में हिम्मत है तो यहाँ और अपनी बेटी को बचा ले किसे फोन लगाया था तुमने तेरे बाप को वो आ रहा है तुझे बचाने हस क्यों रही है इसलिए क्योंकि अगवा तो बड़ी बहादुरी से किया था तुमने मुझे तो फोन क्यों किया बस चुप चाप अपने भाई से मेरी शादी करवा देता ना अब फोन करी दिया है तो भुखतो सादा सबान मत चला ए जब दो लोग मेरी रक्षा कर रहे थे तब कुछ नहीं खाट सका अब तो रक्षा करने वाला थीसरा भी आ गया है हड़ी पसली तोड़ के रख देगा कौन है वो मेरा आशिक क्योरे सिवान बहुँ चलती है उसे भी खतम कर दूँगा देख आ गया मेरा आशिक आप सब रुख जाएए अच्छा तो तू है इसका प्रेमी बढ़िया है अच्छा फैमिली फोटो मिलेगा मुझे अरे फैमिली फोटो छोड़ तू अपनी फोटो को फ्रेम कर ले अभी कुछ देर में हार चड़ाओंगा अरे ने ने इस पे हार वेस्ट मत करो ये क्या उखाड लेगा अबे ओए मेरे पास पालतू वक्त नहीं है मुझ्दे की बात कर जलाजर अरे अरे जड़ाओंगा आई नहीं बस एक वार और तीरा खेल खादम आज के बाद मेरे परिवार की और आँख उठा कर मत देखना वरना छोड़ूगा नहीं दुश्मने से किसी का भाला नहीं होता अपने बदले की आख को यहीं शान्त कर दे खुद भी चैन से जी और दूसरों को भी जीने दे जा वाह कार्तिक मुहरत का समय भी हो गया है जल्दी से तयार हो जाओ तुम्हारे माता पे तब ही आते होंगे हम फॉरण शादी कर देंगे कार्तिक कार्तिक मा क्या हुआ आप अकेली पापा का है उस बाते को लेकर एरपोर्ट चले गए हैं मैंने उन्हें बहुत समझाया उन्हें तुम्हें भी बुलाया है और कहा है ये शादी तोड़ दो अब क्या कहरे हैं वो क्यों मना करेंगे ये शादी तो अंकल एक मिनट पापा से मैं बात करता है हां, पूछो उन्हों से पापा आप कहा है ये आप क्या कहरें लेकिन मेरी बात तो सुनी है पर पापा यहां हलो क्या हुआ कार्तिक, क्या बात है उन्होंने शादी करने से मना कर दिया लेकिन क्यों? वो कहते हैं कि आपको सिर्फ लड़ना आता है आप लोगों के इस गाउं में कई दुश्मन है आज दिव्या की जान खत्रे में थी कल मेरी होगी परसो मेरे माबाप पे कोई आंच नहीं आएगी इसका क्या वरोसा? मैं ये शादी नहीं करूँगा ये क्या कह रहे हो कार्टे? तुम और मेरी बेटी एक दूसरे से प्यार करते हो अगर तुम दोनों ने शादी नहीं की तो मेरी बेटी पूरे गाउं में बदनाम हो जाएगी पर उसके लिए मैं अपने पापा के सुनो, तुमने मेरी बेटी से प्यार किया तो क्या अपने पिता से पूछ के किया? तो उनके मानने या ना मानने से क्या फर्क पड़ता है? अगर मैने उनकी बात नहीं मानी नहीं है नहीं है नहीं है अगर ये गलत नहीं है तो सालों पहले मेरी माने जो किया था वो गलत कैसे हुआ तुम्हारी मा मा ये तुम्हारी मा है माबाप को अंधेरे में रख कर शादी करो आपने कहा कि माबाप प्यार को ना समझे तो उन्हें धोखा देना भी जायज है तो आपकी ये राय मेरे मा के मामले में क्यूं बदल गई खमाल है मुझे ठीक से जाने पहजाने बिनाई दिव्या के लिए आपने मुझे चुन लिया था पर मेरी माने उनका जीवन साथी अच्छी तरह परक कर ही चुना था तो मेरी मा के फैसले को क्यूं टुक रहा है आपकी बेटी से शादी करने से पहले मैंने आपके सामने एक शर्त रखी उस शर्त को पूरा करने के लिए आपने सालों पुरानी दुश्मनी को भुलाकर मेरी मा को घर लाया ना जानते हैं क्यों लाया क्यूंकि आप अपनी बेटी से बहुत प्यार करते हैं जो सोच अपनी बेटी के लिए रख रहे हैं वही सोच अगर सालों पहले मेरी मा के लिए रखते तो आज हम सब साथ होते मेरे माबाप ने प्यार की खातेर जो कदम उठाए वो गलत थे ही नहीं आपकी एक गलती की सजा आपके भाई और पत्नियों को भोगतनी पड़ी मैं यहाँ आपको धोका देने नहीं आया था और नहीं आपको गलत साबित करने आया था पर मैंने सालों से अपनी मां को अपने आपको कोस्ते होे देखा और फिर मुझसे रहा नहीं गया इसलिए मैंने फैसला किया कि दिव्याज से शादी करके मैं सबको साथ लाउंगा सिर्फ अपनी माँ की खुशी के लिए मेरी माँ जैसा कोई बचबं से ही अनात हो तो उसे पालने वाला उसकी ताकत है आपको फिर से उसकी ताकत बनना ही होगा और एक आखरी बात, मैंने दिव्या से प्यार का नाटक नहीं किया, मुझे उससे सच्चा प्यार है और अगर आपने हम दुनों को जुदा करने की कोशिश की, तो मुझसे बरदाश नहीं होगा अगर आप ये समझतें तो अपनी पत्नियों से ऐसे दूर नहीं रहते, इसलिए मैंने आपसे जूटका, अगर मैं कहता कि मैं सरस्वती का बेटा हूँ तो आप घर से निकाल देते अगर आज आपके बेटी की बात नहोती तो आप मेरी बात नहीं समझते आपकी आँखे खोलने के लिए मैंने ये सारा नाटक किया था आपको अपनी गलती का हैसास दिलाने के लिए आपका गुरूर तोडने के लिए ताकि आपको अपने किये पे पच्चतावा हो एक छोटी सी रिक्वेस्ट है अब तक जो हुआ उससे भूलकर एक बार मेरी माँ को माफ करके देखिए प्लीज भापा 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 आओ सरस्वती मुझे मुझे क्या माफ कर दो ने ने तुम्हारी भावनाओं को समझे बिना ही मैं तुम्हें कुसरवार समझता रहाए अपने बापो को माफ कर पाईगी मुझसे माफी मत मांगिए अगर मांगनी ही है तो बल्ली से मांगिए अगर ये नहीं होते तो शायद मैं अपनी जान दे चुकी होती गड़े मुर्दे क्यों उखाड रही हो अब मैं इस बोच के साथ नहीं जी सकती बल्ली मुझे सच बताने दो जब आपने मेरी शादी बल्ली के साथ तैकी तब कार्थिक मेरे पेट में था मैं किस मों से आपको ये बताती तो मैंने बल्ली को बता दिया मेरे कहने पे उसने शादी तोड़ी फिर मेरी शादी कुमार से करवा के मुझे बदनामी से बचाया उसने मेरी खुशी की खातिर इतने सालों तक आपको कुछ नहीं बताया और आपकी नफरत जेली आपने मेरी सज़ा उसके परिवार को दी आपके गुस्से के वज़ा से परिवार में धरार पड़ गई बनले हैं आपका सच्छा दोलते हैं, आप उनसे माफ ही मांगिए उसने दोका नहीं दिये, उसे माफ कर दीजिए तुम, तुम तु मेरे बच्पन के दोस्त हैं, उसी समय मुझे एक चाटा मार दे दे, और कह दे दे के तु गलत कर रहा है, इतना पलाया समझा मुझे तुने दोस्त, दोस्त, ये लब्स सुनने को कान दरस कए थे मेरे, आईए, आईए, तुम्हारे साथ मैंने जो किया, इसके साथ वो गलती नहीं करूँगा, अगर इसे लड़का पसंद नहीं, तो शादी नहीं होगी, खीका ना कार्तिक? हाँ, मन्जूर, जो बैटी, तुम्हें ये लड़का पसंद है ना? वो, पापा, मैं किसी और से प्यार कती हूँ, कहानी में नया मूर कांसे आगया, वो कौन है बैटी, मुझे बताओ, पापा, वो यही है, तो फिर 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 नहीं है, आज बड़ी खुशी का दिन है, एक तो पुराने यार फिर से मिल गया, और बैटी को इतना अच्छापत मिला, तो जैश्न होगा, जो होगा, अब कौन फोन कर रहा है, अनुष्का, हलो, अब मेरा क्या होगा, तुम भी शादी कर लो, उस दिव्या से, मैंने शंकर से शादी कर लिए, ठीक है, अरे, अगर इसने किसी और से शादी की, तो संकर ट्राओ का क्या हुआ होगा, हलो, हलो, हबो, बाटकलू, हम अंत्रिक्ष में हैं, बाबा, सो साल बाद फोन करना है, पीचे देखो, हम, अभी तो हाद दिखा रहा है, पता नहीं बात में लाद दिखाएगा,